हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों क्या करने वाले हैं आज की क्लास में अपन? सर आज की क्लास में हम लोग मेगा रिवीजन करने वाले हैं आपके पूरे के पूरे चैप्टर 9 का, जिसका नाम है असेसमेंट ऑफ वेरियस एंटिटीज। ये चैप्टर में हम लोग एक एक छोटा छोटा प्रोविजन जो आपके आईसीएआई मॉड्यूल में कवर्ड है वो पूरा 100% रिवाइज करने वाले हैं। मैं अगले एक घंटे के लिए आपका 100% अटेंशन चाहता हूं। इस वाले सेशन में हम लोग सिर्फ सारा थियोरेटिकल पोर्शन देखेंगे, जो क्वेश्चंस होंगे और जो बाकी चीजें होगी वो अपन अगले सेशन में देख लेंगे। क्या आप मेरे साथ ये रिवीजन करने के लिए तैयार हैं? सर एक बार फाइनल कंफर्मेशन दे दो कि आपको ऑडियो वीडियो क्लियर है, एक बार फटाफट बता दो। हाँ जी सर, चलो आप लोगों ने कंफर्म कर दिया, ऑडियो वीडियो एकदम क्लियर है, तो हम लोग शुरू करते हैं रिवीजन। क्या करने वाले हैं सर, हम लोग पूरा का पूरा चैप्टर 9 असेसमेंट ऑफ वेरियस एंटिटीज उसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में आपके आईसीएआई मॉड्यूल में दिया हुआ है हम उसको रिवाइज करने वाले हैं। प्लीज ध्यान रखना, अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, वो लिंक में आपको जा करके बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे ये नोट्स मिल जाएंगे जो आप इसको ले सकते हैं। अब दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, सर ये आप लोगों का चैप्टर नंबर 9 है असेसमेंट ऑफ वेरियस एंटिटीज। यहां पे आप Company से शुरू करोगे, फर्म, एओपी, एओपी बीओआई और उसके अलावा इंडिविजुअल सारे लोगों के असेसमेंट की थोड़ी थोड़ी बातें करोगे। इसमें सबसे खास प्रोविजन आपके MAT और AMT का है, और उसके अलावा Tonnage Taxation भी आता है, और उसके अलावा one one five B B A, B A C, B A B, B A A, ये सारे सेक्शन जो है इसमें आते हैं। तो हम लोग धीरे धीरे करेंगे सर, बेसिक से शुरू करेंगे और धीरे धीरे लेवल अप करेंगे। सबसे पहले मेरे को बताओ Company का मतलब क्या होता है। सर Company का मतलब आप शुरू से पढ़ते आ रहे हो Company Company Company, क्या कंपनीज एक्ट वाला Company है? जी नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं। यहां पे Company का मतलब होता है कोई इंडियन Company अंडर सेक्शन 226, या फिर कोई बॉडी कॉर्पोरेट जो इंडिया के बाहर इनकॉर्पोरेट हुआ है, या फिर सच एसोसिएशन और इंस्टीट्यूशन एज द बोर्ड में डिसाइड। सर ये जो बोर्ड होगा ये कौन सा बोर्ड होगा? ये आपका सीबीडीटी बोर्ड होगा, ये सीबीडीटी वाला बोर्ड होगा। अब सर मेरी बात ध्यान से सुनना, ये तीनों चीज क्या हो गई, आपकी Company हो गई। अब सर सवाल ये है कि Company को दो पार्ट में डिवाइड करूं तो दो तरह की Company आती है, एक डोमेस्टिक Company, एक फॉरेन Company. अब आप पूछेंगे डोमेस्टिक Company क्या होती है, जो दोनों में से कोई एक कंडीशन कंप्लाई करे। मेरी बात ध्यान से सुनना, कोई भी अगर इंडियन Company है, डोमेस्टिक Company मतलब इंडियन Company जो Company which is formed and registered under Companies Act and has a registered office और प्रिंसिपल ऑफिस इन इंडिया। सर अगर आपका रजिस्टर्ड ऑफिस या प्रिंसिपल ऑफिस इंडिया में, सबसे पहला तो आप लोगों ने इंडिया में बने होने चाहिए और आपका साथ साथ में रजिस्टर्ड ऑफिस भी इंडिया में होना चाहिए, तब जाके आप इंडियन Company बनोगे, और इंडियन Company बने तो आप डोमेस्टिक Company कहलाओगे। और दूसरी तरफ सर और कौन से Company इंडियन, कौन से Company डोमेस्टिक Company कहलाते हैं? Sir any other Company which has any which has made prescribed arrangement for declaration of payment of dividend in India out of taxable income. मतलब अगर आप इंडिया के बाहर की Company भी हो तब भी आपको डोमेस्टिक Company बोल देंगे, अगर आपने इंडिया में डिविडेंड के पेमेंट का क्या कर रखा है, अरेंजमेंट कर रखा है। सर डिविडेंड के पेमेंट का अरेंजमेंट मतलब क्या, उसमें ये तीन कंडीशन मीट होते हैं सर। सबसे पहला, आपका जो शेयर रजिस्टर है ना, वो शेयर रजिस्टर को आप इंडिया में किसी प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस में मेंटेन करते हो।
दूसरा सर आपका जो एजीएम है ना वो इंडिया के अंदर होता है, डिविडेंड जो है ना it is payable only within India. अगर ये तीनों कंडीशन मीट हो जाए, अगर ये तीनों कंडीशन मीट हो जाए तब जाके माना जाता है कि आपने डिविडेंड का इंडिया में अरेंजमेंट कर रखा है। क्या पढ़ रहे हैं सर हम जीवन में? हमने बोला Company दो तरह के होते हैं, एक डोमेस्टिक Company, एक foreign company. Domestic company, foreign company, domestic foreign. Sir domestic company में दो तरह का Company होता है, इंडियन Company पहला तो भारतीय, तो भारतीय तो डोमेस्टिक होगा। भारतीय Company मतलब क्या सर? जो कंपनीज एक्ट में इनकॉर्पोरेट हुआ है सर वो नहीं, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस या प्रिंसिपल ऑफिस भी इंडिया में होना चाहिए। फालतू का जबरदस्ती का एडिशनल कंडीशन डाला। अब दूसरी तरफ दोस्तों कोई और Company को भी हम डोमेस्टिक Company बोल सकते हैं अगर उन्होंने डिविडेंड का अरेंजमेंट इंडिया से कर रखा है। डिविडेंड का अरेंजमेंट मतलब शेयर होल्डर का रजिस्टर इंडिया में, एजीएम इंडिया में होता है और उसके बाद उन्होंने डिविडेंड डिक्लेयर कर रखा है which is payable within India. Sir क्या आपको मेरी बात समझ में आई? अगर आपको ये फास्ट लग रहा है तो मैं आपको बता दूँ राजा, ये रिविजन है। रिविजन का मतलब होता है विजन को रिविजिट कर रहे हैं हम लोग। आपके पास अगर विजन नहीं है तो आपको ये फास्ट ही लगेगा, तो कृपया करके पढ़ने के बाद इसको देखिएगा तो आपको सारी चीजें जो है समझ में आ जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपको डीटी रिवाइज करना है आखिरी दिन में तो ये स्पीड आपको अपने लिए भी रखनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ बच्चे वही भी है जो इसको, इस लेक्चर को भी 1.5x में देख पा रहे हैं। तो क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात सुनिए ध्यान से सर, ये हो गया आपका डोमेस्टिक Company. इसके अलावा जितनी भी कंपनीज बचती है वो आपके लिए हो जाती है फॉरेन Company. क्या आपको मेरी बात समझ में आई? अब सर हमने क्या कहा, डोमेस्टिक Company को और दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक होता है वाइडली हेल्ड Company, एक होता है closely held company. Widely held company मतलब क्या? जिसका जनता जनार्दन जिसको होल्ड करती है। सर वाइडली हेल्ड Company मतलब क्या सर? जिसको जनता जनार्दन होल्ड करती है। पर क्लोजली हेल्ड Company मतलब सिलेक्टिव लोग, लोग होल्ड करते हैं। अब सर वाइडली हेल्ड Company में इन्होंने बता दिया, देखो इन लोगों को तो वाइडली हेल्ड मानेंगे। सबसे पहला company which is owned by central government, state government और आरबीआई, मतलब सरकारी Company. दूसरा, अगर ओनरशिप नहीं है फिर भी अगर 40% से ज्यादा अगर शेयर्स होल्ड करते हैं तो उसको भी हम क्या मान लेंगे, widely held company. Section 8 company हो गया, या कोई भी Company जिसको डिक्लेयर किया गया हो वाइडली हेल्ड Company, वो भी वाइडली हेल्ड होता है। सर उसके बाद निधि Company, और उसके बाद क्या कहा मैंने, कोई ऐसी Company जिसमें 50% से ज्यादा वोटिंग पावर एक या एक से ज्यादा कोऑपरेटिव सोसाइटी होल्ड करता है, एक या एक से ज्यादा कोऑपरेटिव सोसाइटी होल्ड करते हैं। और सर लास्ट में देखो, अगर एक Company, हम लोग समझ रहे हैं वाइडली हेल्ड Company, हम पब्लिक Company नहीं बोलते सर, हम बोलते हैं वाइडली हेल्ड Company. उसमें ये लास्ट वाला डेफिनेशन क्या है, अगर कोई ऐसी Company है जो प्राइवेट Company नहीं है एंड दोनों में से कोई एक कंडीशन है। पहला कंडीशन, अगर उसका इक्विटी शेयर लिस्टेड है या फिर 50% से ज्यादा वोटिंग पावर गवर्नमेंट या फिर स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन जैसे कि एलआईसी या कोई वाइडली हेल्ड Company या उनकी होली ओन्ड सब्सिडरी होल्ड करती है ना, 50% या उससे ज्यादा वोटिंग पावर, मतलब तुम वाइडली हेल्ड Company के सब्सिडरी हो या वाइडली हेल्ड सब्सिडरी, अ, Company के होली ओन्ड सब्सिडरी हो, तो आपको भी वाइडली हेल्ड Company मान लिया जाएगा। शर्त यह है कि आप एक प्राइवेट Company नहीं होने चाहिए। सर क्या आपको वाइडली हेल्ड Company में क्या-क्या आता है बेसिकली समझ में आया? अगर ये सब एग्जाम में आएगी तो आपकी लॉटरी लग जाएगी, पर सर यही सब चीजें जो हमको आती है वही तो एग्जाम में नहीं आती है, जो हमको नहीं आती है वही घुस घुस के आती है। तो भैया ये हमको आती है कि नहीं आती है हमको नहीं पता, पर ये एग्जाम में तो बहुत कम ही आती है। अब मेरी बात सुनो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सर आपके कंपनीज पे क्या टैक्स रेट लगेगा ये याद कर लेना, 25% लगेगा अगर आपका प्रीवियस ईयर 21-22 में 400 करोड़ या उससे कम का टर्नओवर है। और उसके बाद मैंने क्या कहा, 30% उसके अलावा लग जाएगा अदर केसेस में। सर सरचार्ज की बात करें, 7 12 2 5।
सात बारह दो पांच, एक करोड़ दस करोड़, एक करोड़ से ज्यादा सात परसेंट, दस करोड़ से ज्यादा बारह परसेंट, एक करोड़ से ज्यादा दो परसेंट, एक करोड़ से दस करोड़ से ज्यादा पांच percent in case of a foreign company. Sir इतना तो याद होएगा ना? हाँ, इतना तो अपन अजम्पशन पे चल सकते हैं ना। आगे मेरी बात सुनो दोस्तों, यहाँ पे कुछ सेक्शंस है जो क्लोजली हेल्ड Company को सिर्फ अप्लाई करते हैं। आपको याद रखना है सिर्फ खास ये वाला। आपको याद है डीम्ड डिविडेंड के कॉन्सेप्ट में जो लास्ट वाला क्लॉज होता था उसमें ये लिखा गया था कि क्लोजली हेल्ड Company अगर लोन या एडवांस देती है तो वो लोन या एडवांस को डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाता है अप टू द अमाउंट। कुछ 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 वहां पे था, वो हम बाद में देखेंगे। पर सर आप मेरी बात सुनो, वन वन फाइव बी ए और बी ए बी क्या कहते हैं, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। सर बिल्कुल आसान सेक्शन है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जितना मैं बताऊंगा बस उतना ही याद करना। सर वन वन फाइव बी ए ए क्या कहते हैं, पहले ये आया और बोला हम कंपनीज को सपोर्ट करना चाहते हैं, कैसे करोगे सर, कम टैक्स रेट लेंगे उनसे, कितना लोगे, हमने बोला बाईस परसेंट लेंगे। किससे? ये प्रोविजन इन्होंने सारे डोमेस्टिक Company के लिए बनाया। बोले हम आपसे सिर्फ बाईस परसेंट लेंगे और बाकी जो स्पेशल रेट वाला है, हाँ वो तुम स्पेशल रेट में दे दो, one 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 A, one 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 A, one one two और one one two A as it is apply करेंगे। सर यहाँ पे मैंडेटरी सरचार्ज कितना है पता है, दस परसेंट। प्रॉब्लम ये है यहाँ पे सरचार्ज लग ही जाएगा, चाहे कुछ भी हो आपका सरचार्ज लग ही जाएगा विदाउट एनी लिमिट। यहाँ सात परसेंट नहीं है, बारह परसेंट नहीं है, पर आपको दस परसेंट का फ्लैट सरचार्ज लग जाएगा। पर सर एक हाथ से अगर कम टैक्स रेट दे रहे तो बदले में कुछ लेंगे भी तो सही। क्या लेंगे दोस्तों, ये आपसे ये सारा डिडक्शन आपका छीन लेंगे। मेरे को बताओ सर कौन कौन से डिडक्शन है। सेक्शन टेन डबल ए का मतलब एसईजेड का डिडक्शन जो हम इसी चैप्टर में रिवाइज करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों आप देखो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा, आपके बिजनेस पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। आप थर्टी थ्री ए बी में जो आपका थर्टी थ्री ए बी था और थर्टी थ्री ए बी ए था वो आपका टी रबर कॉफी वाला, और थर्टी थ्री ए बी ए जो हो गया नेचुरल मिनरल ऑयल वाला, और उसके अलावा थर्टी फाइव का रिसर्च एंड रिसर्च के लिए जो आप कॉन्ट्रीब्यूशन करते हो तो thirty five two, two A, three, two A A, two A B, ये सारे डिडक्शंस आपको डिसअलाउ हो जाएंगे सर जो एक Company को मिलते हैं। उसके बाद सर थर्टी फाइव एडी जो आपका इन्वेस्टमेंट लिंक डिडक्शन था, इतना बड़ा स्पेसिफिक डिडक्शन था, थर्टी फाइव सीसीसी और सीसीडी, सर जो आपका थर्टी फाइव सीसीसी और सीसीडी वाला डिडक्शन था, skill based development, skill, skill development का डिडक्शन और उसके वाला एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन का डिडक्शन, वो सारे हट जाएंगे। और सर सबसे बड़ी बात चैप्टर सिक्स ए का डिडक्शन हट जाएगा, पर मिलेगा तो क्या मिलेगा, याद रखना एटी जा और एटी एम मिलेगा। सर एटी जा क्या है, जे जे ए ए जो आप एडिशनल एम्प्लॉय हायर करते हो उसका डिडक्शन, और एटी एम क्या है राजा, एटी एम है आपका डिविडेंड वाला। ये इतने डिडक्शन बस मिलेंगे, उसके अलावा कोई भी डिडक्शन आपको नहीं मिलने वाला। ये एक हाथ से दे रहे हो आप सर, ये जो चीजें दे रहे हो ना, याद रखना ये वन वन फाइव बा में भी जा रहा है, बी ए बी में भी जा रहा है, बी ए ए में भी जा रहा है, बी ए बी में भी जा रहा है। लेकिन याद रखना सर ये जो चीजें है ना ये तो जाएंगे ही जाएंगे, प्लस इससे रिलेटेड मान लो आपने पुराने किसी साल में मान लो एडिशनल डेप्रिसिएशन का या थर्टी फाइव एडी का डिडक्शन लिया था और उसके वजह से आपके कोई लॉसेस है या अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है, पहले ये डिडक्शंस लेने के वजह से पिछले सालों में उनके लॉसेस अगर कैरी फॉरवर्ड, कैरी फॉरवर्ड हो रहे हैं तो वो ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस भी जो है ना उसको भी छूमंतर हो जाएगा। मान लो सर पिछले साल मैंने थर्टी फाइव एडी का डिडक्शन लिया दस करोड़ का, वो डिडक्शन लेने की वजह से मेरे को पांच करोड़ का लॉस आया, तो पांच करोड़ का लॉस इस साल क्या एडजस्ट हो पाएगा? नहीं, वो लॉस भी एडजस्ट नहीं हो पाएगा, खोट है उस लॉस में भी।
समझे सर? उसके बाद मैंने क्या कहा, ये आपका बेसिक प्रोविजन हो गया one one five A B A का, जो किसको है, किसी भी डोमेस्टिक Company को है। फिर हमने बोला हम डोमेस्टिक Company को और थोड़ा मोटिवेट करना चाहते हैं दो चीज के लिए, या तो मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए या एनर्जी, अ, जे, जे for the generation of electricity. Manufacturing करो चाहे तुम इलेक्ट्रिसिटी क्यों नहीं मैन्युफैक्चर कर रहे हो। उसके लिए हमने एक और प्रोविजन बनाया, कोई भी अगर न्यू मैन्युफैक्चरिंग Company है, कोई नई Company है जो सेटअप हुआ है फर्स्ट अक्टूबर के बाद और कमेंस किया है थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के पहले, कब किया है? थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के पहले। तो मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना सर, आप अगर ऐसी Company हो, इसका भी टाइमलाइन खत्म हो गया, पर अगर आप थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के पहले इंकॉर्पोरेट कर लिए होते तो आपके लिए टैक्स रेट और भी कम कर देंगे। इतना कितना कम कर दोगे? सुनो सर, यहां पे टैक्स रेट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ध्यान से सुनो, मैन्युफैक्चरिंग तुम्हारा कोर काम है, मैन्युफैक्चरिंग या इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन से जितना भी इनकम आ रहा है उस पर चुपचाप हम 15% ले लेंगे। उसके अलावा अगर आपको कोई भी ऐसी इनकम आ रही है जिसके लिए कोई स्पेशल रेट ऑफ टैक्सेस नहीं दिया हुआ है तो हम 22% ले लेंगे। मतलब मैन्युफैक्चरिंग के लिए 15, बाकी के लिए 22। लेकिन सुनो भैया, आपको पता है triple one A, one one two, one one two A, ये सब स्पेशल रेट है, तो हम वो तो स्पेशल रेट पे टैक्स करेंगे। पर दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, हमने एक स्पेशल प्रोविजन बनाया, अगर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है वो भी और non depreciable capital asset. Sir आपको पता है अगर कैपिटल असेट पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है तो वो स्लैब में जाके टैक्सेबल होता है, पर हमने बोला अगर नॉन डिप्रिशिएबल कैपिटल असेट में अगर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो रहा है तो उस पर 30% वगैरह लगाने की जगह हम आपको 22% का फायदा दे रहे हैं। मतलब हमने तीन चीजें बोली, 15% मैन्युफैक्चरिंग का, बाकी किसी और चीज का 22%, साथ में short term capital gain on non depreciable capital asset भी हम आपसे 22% लेंगे। पर राजा आपका अगर कुछ डीम्ड इनकम माना जाएगा, जिसको हम क्या कहते हैं, profit in excess of the profit determined by AO, जो डीम्ड इनकम आगे चल के मैं बताऊंगा जो माना जाएगा उस पे हम 30% तक भी लेंगे। सर अलग-अलग टैक्स रेट देख रहे हो, आपको एग्जाम में 115BAB का अगर क्वेश्चन आएगा ना तो पक्की बात है वो आपको बोलेगा tax rate total, total taxation calculate करो और उस टोटल टैक्सेशन में आपको अलग-अलग रेट्स आपको अप्लाई करने पड़ेंगे। तो सर आप समझ गए, यहां पे बहुत स्पेसिफिक लोगों को बेनिफिट मिलता है और आप जेन्युइनली अगर मैन्युफैक्चरिंग का काम करोगे ना तभी आपको बेनिफिट मिलेगा, वरना आपको बेनिफिट एज सच नहीं मिल रहा है। सर क्या आपको मेरी बात समझ में आई? आगे बढ़ू। अब सर मेरी बात ध्यान से सुनना, ये बिजनेस न्यू बिजनेस होना चाहिए। सर न्यू मतलब क्या? सर न्यू मतलब आप हमेशा के लिए याद कर लो, दो पॉइंट याद कर लो। सबसे पहला, you should not be formed by splitting up and you should not be formed by transfer of used plant और मशीनरी। आप ना तो स्प्लिट अप से बनो, ना ही आप यूज्ड प्लांट और मशीनरी ला करके बनो। पर सर हमेशा याद रखना, यूज्ड प्लांट और मशीनरी का दो एक्सेप्शन होता है। पहला एक्सेप्शन ये होता है कि आप इंपोर्ट अगर कर रहे हो ना यूज्ड प्लांट एंड मशीनरी जिसका इंडिया में पहले कभी डेप्रिसिएशन नहीं लिया तो वो चल जाएगा। अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो जिसका इंडिया में पहले कभी डेप्रिसिएशन नहीं लिया तो वो चल जाएगा, उसको यूज नहीं मानेंगे। दूसरा, अगर आपके टोटल प्लांट एंड मशीनरी में से मैक्सिमम 20% यूज्ड है वो भी आप अपने दूसरे बिजनेस से यहाँ पे लेके आ रहे हो तो वो भी चल जाएगा, उसको यूज में नहीं माना जाएगा। टोटल का मैक्सिमम 20% जो आप अपने दूसरे बिजनेस से यहाँ ला रहे हो वो भी चल जाएगा। तो sir use plant and machinery नहीं होना चाहिए। उसके बाद हमने क्या बोला, आपको ऐसी बिल्डिंग में मत यूज करो जो प्रीवियसली आपने होटल की तरह या कन्वेंशनल सेंटर की तरह यूज किया और उसका सेक्शन आईडी में डेप्रिसिएशन डिडक्शन क्लेम कर लिया। उसके बाद सर यहाँ you are not engaged in business other than manufacturing और पावर जनरेशन, आपका इसके अलावा कोई भी और बिजनेस नहीं होना चाहिए। सर यहाँ पे सबसे यूनिक बात क्या है पता है, जब आप बिजनेस बात करते हो मैन्युफैक्चरिंग की, तो मैन्युफैक्चरिंग में ना इन्होंने बोला ये सब चीजें नहीं आती। सबसे पहला प्रिंटिंग ऑफ बुक्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सर याद करो जब आप एडिशनल डिप्रिसिएशन पढ़ते थे आपको पता था मैन्युफैक्चरिंग अगर कर रहा है तो उसको एडिशनल डिप्रिसिएशन का मिलेगा डिडक्शन। पर सर यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्रिंटिंग ऑफ बुक्स नहीं आता। एडिशनल डिप्रिसिएशन में लिखा था for the purpose of manufacturing printing of books will be considered as manufacturing, पर यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग नहीं माना जाएगा प्रिंटिंग ऑफ बुक्स को और प्रोडक्शन ऑफ सिनेमा फिल्म्स। अभी आप सिनेमा बना रहे हो, क्या मैन्युफैक्चर कर रहे हो? नहीं सर, उसको नहीं माना जाएगा। उसके अलावा डेवलपमेंट ऑफ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और mining, conversion of marble blocks, bottling of gases, ये सारी चीजें आपकी क्या नहीं मानी जाएगी, ये सारी चीजें आपकी मैन्युफैक्चरिंग नहीं मानी जाएगी 115 BAB के लिए। क्या आपको मेरी बात समझ में आई राजा? Did you understand? Yes sir. अब आगे बढ़ते कुछ बातें ध्यान रखना सर। सरचार्ज दोनों भी केस में, अभी जो भी चीजें हैं वो 115 बा बीएबी दोनों के लिए कॉमन है। पहला सरचार्ज, सर सरचार्ज लगेगा 10% इररिस्पेक्टिव ऑफ द लिमिट्स, मतलब आपके लिए कोई बॉटम लिमिट नहीं है, आपको सीधा 10% का सरचार्ज लग जाएगा। दूसरा सेस लगेगा आपको पता है 4% का। सर मैट का क्या सीन होगा, मेरी बात सुनना ध्यान से, जब आप ये सब, जब आप ये सेक्शन के लिए ऑप्ट करोगे ना तो आप मैट का सेट ऑफ भी नहीं कर सकते और मैट के हिसाब से टैक्सेशन भी नहीं लगेगा, आपको चुपचाप जो टैक्स आ रहा है इसके हिसाब से वो जाके भर देना। क्यों सर? क्योंकि सोचना यार 115 BAB लगेगा तो एक तरफ तुम बोल रहे हो 15% वैसे ही ले लेंगे, ऊपर से तुम बोलोगे एक बार मैट का भी कैलकुलेशन कर लेना, नहीं करना भाई, मैट का कैलकुलेशन तुमको नहीं लगेगा। उसके बाद दोस्तों मेरी बात सुनना, ऑप्ट इन और ऑप्ट आउट 115 BAB के लिए, BAA के लिए अलग है, 115 BAB के लिए अलग है। सर 115 BAA थोड़ा लिबरल है, 115 BAB में हम तुमको थोड़ा ज्यादा डिस्काउंट दे रहे हैं, तो दोनों में फर्क है, मेरी बात ध्यान से सुनना। सर अगर आप 115 BAA मतलब जो पहला वाला सेक्शन है उसके लिए ऑप्ट इन करना चाहो, आप अपने ड्यूरिंग द कोर्स कभी भी ऑप्ट इन कर सकते हो। एक बार ऑप्ट इन कर लिया तो ऑप्ट आउट मत करना, और एक बार ऑप्ट आउट कर लिया ना तो दोबारा ऑप्ट इन जल्दी से करने नहीं देंगे। क्या है वो मैं एग्जैक्टली बताता हूं। पर 115 BAB में याद करो हम आपको 15% दे रहे हैं, मतलब आपको बहुत सिग्निफिकेंट बेनिफिट दे रहे हैं। आपको अपने इनकॉर्पोरेशन के फर्स्ट ईयर के अंदर अंदर आपको क्या करवाना पड़ेगा, ऑप्ट इन करना पड़ेगा। नहीं करे तो भैया भाड़ में जा तेरे को और इसका डिडक्शन नहीं मिलने वाला। मतलब तू जैसे ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाला ना उसके फर्स्ट ईयर के अंदर तू ये ऑप्शन के लिए ऑप्ट इन कर लेना as soon as you incorporate. क्या आपको मेरी बात समझ में आई? तो दोस्तों यहाँ पे देखो 115 BAB में लिखा है वेरी फर्स्ट ईयर में, पर 115 BA में assessee can opt in any assessment year, लेकिन sir one opted in for special rate can not opt out subsequently. और अगर मेरी बात ध्यान से सुनना।
In case the failure to comply with the relevant ca-, condition, option to exercise concessional rate is invalid for that assessment year and subsequent assessment year. अगर आप कोई कंडीशन नहीं मानते तो आगे चल के आप इसको ऑप्ट इन नहीं कर सकते। और सर मेरी बात ध्यान से सुनो, सर कभी-कभी अगर आपको 115 BAB के बाहर फेंक दिया गया ना तो Company फिर भी 115 BAA के लिए ऑप्ट कर सकता है, पर 115 BAA के लिए ऑप्ट से ऑप्ट फेंक दिया गया ना तो 115 BAB के लिए ऑप्ट नहीं कर सकते। सर सुनना, BAA BAB यहां से फेंका गए ना यहां आ सकते हो क्योंकि ये थोड़ा लिबरल है, पर यहां से फेंका गए ना तो यहां नहीं आ सकते बीएबी में। क्यों? क्योंकि सर बीएबी आपको फर्स्ट ईयर में ऑप्ट करना चाहिए, आपने वहां पे बीएए ऑप्ट कर लिया तो अब ये मुंह मोड़ के चला जाएगा। बहुत नखरे हैं सर ये बीएबी पे, बीएबी के बहुत नखरे हैं, समझे सर। ये टैक्स रेट का मैंने आपको एग्जांपल दिया है, आप एक बार वो देख सकते हो, कहां पे 15 कहां पे 10, वो मैंने आप लोगों के लिए हाईलाइट कर दिया है। ये सॉल्व करोगे तो आपको 100% क्लैरिटी मिल जाएगी। अब दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, सर 115 बीएबी के में एक ट्रांस-, एक एडजस्टमेंट है, एक छोटा सा एडजस्टमेंट है, और इस एडजस्टमेंट से डीम्ड इनकम निकलता है, और इस डीम्ड इनकम पे उन्होंने क्या बोला, 30% टैक्स लगा देंगे। सर क्या होता है, मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं अगर नॉर्मल असेसी हूं, आपने अगर 115 बीएबी में ऑप्ट किया है और हम दोनों भाई भाई हैं या फिर हम दोनों भाई बहन हैं, अब मेरी बात सुनो, अगर मैंने आपको, मैंने क्या किया, मैंने बोला यार मेरे तरफ से तो 30% का टैक्स जा रहा है, तेरे तरफ से तो सिर्फ 15% जा रहा है, एक काम करते हैं मेरी प्रॉफिट थोड़ा सा तेरे बुक्स में शिफ्ट करते हैं, मतलब तू कोई सामान मेरे को महंगा बेच दे, मेरी कॉस्ट बढ़ जाएगी तो मेरे प्रॉफिट कम हो जाएंगे, उल्टा तेरी प्रॉफिट बढ़ जाएगी, तेरी प्रॉफिट बढ़ जाएगी तो तू 15% टैक्स दे देना। तो मैं क्या करने की कर-, कोशिश कर रहा हूं, मैं प्रॉफिट शिफ्ट करने की कोशिश कर रहा हूं, और शिफ्ट करवाते करवाते मैंने प्रॉफिट तुम्हारी 15 करोड़ दिखा दी, जबकि तुम्हारी एक्चुअल में प्रॉफिट कितनी थी, सिर्फ 6 करोड़ की थी। 6 करोड़ की थी, मैंने 15 करोड़ की दिखवा दी। अब सर असेसिंग ऑफिसर को पता चला ना, वो ये 15 करोड़ को नीचे लाएगा 6 करोड़ पे, 6 करोड़ पे तुमसे नॉर्मल टैक्स लेगा, बचा हुआ जो इनकम, बचा हुआ जो अमाउंट है ना उसको डीम्ड इनकम मानेगा और उस पे 30% का क्या ले लेगा, टैक्स ले लेगा। तो 6 करोड़ पे कितना लेगा, 15%, और ऊपर का जो है ना 9 करोड़ रुपया उस पे आपसे 30% ले लेगा। सर ये 30% जो है ना, सुनना मेरी बात ध्यान से, ये 30% जो है ना कहां लिखा हुआ है, ये वही 30% है सर। ये देखो 30% of the profit in excess of the profit determined by the AO. AO ने कितना प्रॉफिट डिटरमाइन किया, 6 करोड़, और एक्सेस कितना है, 9 करोड़। इस 9 करोड़ पे 30% लग जाएगा। क्यों? क्योंकि वो आपका डीम्ड इनकम है। सर आपको मेरी बात समझ में आई क्या, समझे क्या, डिड you understand? ठीक है सर, अब अगले टॉपिक में जाते हैं दोस्तों। हम बात करने वाले हैं मिनिमम Alternate Tax के बारे में। मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। सर मिनिमम Alternate Tax के बारे में क्या बात करने वाले हैं? मिनिमम Alternate Tax आपकी Companies के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और उसमें हमने बोला कि हर Company को अपने बुक प्रॉफिट का 15% टैक्स देना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे सर? पहले तुम नॉर्मल टैक्स लायबिलिटी निकालो, फिर बुक प्रॉफिट निकालो, और बुक प्रॉफिट का जो 15% है वो निकालो, वो आपकी टैक्स लायबिलिटी आ गई। दोनों में से which ever is higher, Will become what? Will become your, दोनों में से whichever is higher will become your tax liability. अब दोस्तों इसमें सरचार्ज भी ऐड करना और सेस भी ऐड करना। क्यों सरचार्ज ऐड करना जरूरी है सुनना, क्योंकि सर सरचार्ज ऐसा हो, सरचार्ज ऐड करना जरूरी है, बस अभी के लिए ये समझो। सर एक बहुत बड़ी बात, आपका जो MAT का प्रोविजन है ना, ये डोमेस्टिक Company को भी अप्लाई करता है और फॉरेन Company को भी अप्लाई करता है। सुने नहीं तुम, मैं जो बोला तुमने देखा, तुमको लगा तुमने सुना पर सुने नहीं। मैंने बोला फॉरेन Company को भी अप्लाई करेगा, थोड़ा फील तो लो। अगर एक फॉरेन Company है जो आकर के हमारे Companies एक्ट से, हमारे Income Tax एक्ट से लेना देना है, तो उसको भी ये प्रोविजन MAT का अप्लाई कर जाएगा। अब दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, सर अगर आप एक आईएफएससी में सिचुएटेड यूनिट हो तो आपके लिए MAT 15% नहीं, फिर आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 9% है। आपके लिए मजे मौजा ही मौजा करवा दिया सर हमने, आपके लिए रेट कितना करवा दिया, कम करवा दिया। अब दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, मैंने यहाँ पे आपको क्या बोल रखा है, MAT का कैलकुलेशन कैसे होगा, उसके लिए आपको बुक प्रॉफिट निकालना है। मैं अभी आपको बताने वाला हूं बुक प्रॉफिट में क्या-क्या एडजस्टमेंट होंगे। जितना मैं बोलूंगा सिर्फ उतने ही एडजस्टमेंट होंगे, उसके अलावा कोई भी एडजस्टमेंट नहीं होने वाला है। प्लीज मेरी बात एकदम ध्यान से सुनते जाना। सर सबसे पहले तो आप शुरू करोगे net profit as per PNL. Sir आप अपना पीएनएल उठाओगे, कौन सा वाला पीएनएल, जो तुमने Companies एक्ट में शेड्यूल 3 के हिसाब से बना रखा है, जो तुमने Companies एक्ट का शेड्यूल 3 के हिसाब से बना रखा है, वो वाले पीएनएल को उठाओगे और उसके बाद आप क्या करोगे, आप ऐड या लेस करोगे। दोस्तों क्या ऐड क्या less, What will you add and what will you reduce? Sir मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। ऐड में आप क्या करोगे सबसे पहले वो देखते जाओ। अगर ये चीजें डेबिट हो रखी है आपके बुक्स ऑफ अकाउंट से तो इंक्रीज करोगे उनको इन अमाउंट से। सर डेबिट क्या हो रखा है सर, आपका Income Tax एक्ट, जितने स्पेसिफिक पॉइंट्स बताऊंगा सिर्फ उतने ही याद रखना। आपका Income Tax एक्ट, चाहे Income Tax एक्ट में सरचार्ज बोल लो, इंटरेस्ट बोल लो, सेस बोल लो, ये सारी चीजें एड बैक हो जाएगी, ये माइनस नहीं होगा। पर दोस्तों हमने सिर्फ टैक्स बोला है तो आप पेनल्टी या securities transaction tax, commodities transaction tax, इसको एड बैक मत करना। आप नॉर्मल टैक्स को, इंटरेस्ट फी वगैरह को एड बैक कर देना। उसके बाद दोस्तों फी भी इन्होंने नहीं लिखा है, सिर्फ टैक्स लिखा है। उसके बाद दोस्तों दूसरी चीज आप क्या ऐड करोगे, यहां पे ना बहुत सारे इनकम एग्जेम्प्ट होते हैं, तो जो इनकम एग्जेम्प्ट होते हैं उनको इनकम में से हटाना और उससे रिलेटेड खर्चा एक्सपेंस में से हटाना। जो इनकम एग्जेम्प्ट होते हैं उसको एक्सपेंस में, इनकम में से हटाना और खर्चा एक्सपेंस में से हटाना। ऐसी पांच चीजें जो आप मेरे साथ याद करोगे। सबसे पहली चीज सर आपका सेक्शन 10, 11, 12 में जो इनकम आता है, सर सेक्शन 10 में तो बतेरे सारे इनकम है। सेक्शन 11 किसकी बात करता है, चैरिटेबल ट्रस्ट और रिलीजियस ट्रस्ट की इनकम, और सेक्शन 12 भी उसकी बात करता है। वो जो इनकम्स है ना उनको हटा देना क्योंकि वो एग्जेम्प्ट है, तो उनसे रिलेटेड जो एक्सपेंसेस है ना उनको भी हटा देना। पर दोस्तों ध्यान से सुनो, सेक्शन 10 डबल ए नहीं लिखा है यहाँ पे, सेक्शन 10 और 10 डबल ए अलग अलग है, तो 10 डबल ए नहीं लिखा है तो 10 डबल ए पे MAT लगेगा। मतलब आप अगर एसईजेड से इनकम कमा रहे हो तो उस पे MAT लगेगा। सर ये पहला पॉइंट हो गया। पांच पॉइंट आपको याद करने। पहला पॉइंट क्या हो गया, income under section 10, 11, 12, income हटाओ, एक्सपेंस भी हटा दो। दूसरा दोस्तों, अगर आपको एओपी और बीओआई से आपका शेयर मिला है तो सेक्शन 86 कहता है कि अगर एओपी बीओआई ने एमएमआर पे टैक्स भर दिया है, मैक्सिमम मार्जिनल रेट पे टैक्स भर दिया है, तो वो Company के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाता है। अभी तुमको तुम्हारा शेयर मिला है ना, तो वो शेयर को इनकम में से हटा दो और उससे रिलेटेड खर्चे को एक्सपेंस में से हटा दो, ये आप अपने नेट प्रॉफिट में एडजस्टमेंट करोगे। तीसरा सर मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर एक फॉरेन Company है।
उसको इनकम मिल रहा है मान लो कोई कैपिटल गेन का या interest, dividend, royalty, fees for technical services का, और उसका टैक्स रेट ना 15% से कम है, तो उसको भी क्या करना, आप अपने इनकम में से हटा देना। कौन सी इनकम सर? मैंने कहा अगर एक फॉरेन Company है, क्योंकि फॉरेन Company को भी MAT लगता है, तो उसको अगर कैपिटल गेन का इनकम आया, सर याद करो कैपिटल गेन में आपको 112 या 112A में आपको थोड़ा सा कम टैक्स लगता है, तो या तो अगर कैपिटल गेन का इनकम आया या dividend, interest, royalty, fees for technical service आया जिसमें 15% से कम है, तो उस केस में उस इनकम को भी हटा देना और एक्सपेंस को भी हटा देना। तो ये तीन चीज हो गई सर। पहला क्या हो गया आपका? पहला आपने सेक्शन 10, 11, 12, दूसरा सेक्शन 86 से मिलने वाला शेयर एओपी बीओआई का, और तीसरा फॉरेन Company अगर आपको ए ओ ए ओ सुनो ना क्या कहा मैंने सर, फॉरेन Company अगर आपको क्या दे रहा है, फॉरेन Company अगर आपको ऐसा कोई इनकम दे रहा है जो 15% से कम पे टैक्सेबल है। उसके बाद दोस्तों मैंने क्या बोला, उसके बाद चौथा पॉइंट आपका आ जाता है, आगे बढ़ो, चौथा पॉइंट आ जाता है आपका रॉयल्टी फ्रॉम पेटेंट। सर अगर आपने पेटेंट करवाया और 115 बीबीएफ में रॉयल्टी मिल रहा है जो शायद टैक्स 10% पे टैक्सेबल होता है, तो भैया वो रॉयल्टी अगर आप हटा रहे हो, रॉयल्टी का इनकम 10% पे टैक्सेबल है, तो इनकम भी हटाओ और उससे रिलेटेड एक्सपेंसेस भी हटा दो। सर ये चार बस चीजें याद रखना, पांच नहीं चार चीजें, ये चार चीजें इनकम से भी हटाओगे और एक्सपेंस से भी हटाओगे। क्या आपको मेरी बात समझ में आई सर? उसके बाद मैंने क्या कहा, ये हो जाने के बाद बिजनेस ट्रस्ट वाले पॉइंट पे आते हैं, पर आगे की बात मेरी ध्यान से सुनना, ये तो क्या इनकम हटेगा क्या एक्सपेंस हटेगा वो आप समझ गए। अब वापस आ जाओ पहले ग्रीन वाले डब्बे में, जहां पे हम क्या बात करेंगे, एक्सपेंस कौन कौन से एड बैक करोगे। सर एक्सपेंस कौन कौन से एड बैक करोगे, ध्यान से देखो सर, आप ना डिप्रिसिएशन अमाउंट जो भी बुक्स में है उसको एड बैक कर देना। तो फिर क्या सर हम Income Tax वाला डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे? अरे वो सुनो सर, Income Tax वाले डेप्रिसिएशन का MAT में कोई लेना देना नहीं है, MAT में कोई लेना देना नहीं है, बस हम डेप्रिसिएशन एड बैक इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब हम डेप्रिसिएशन में से रीवैल्यूएशन वाला डेप्रिसिएशन हटा के माइनस करेंगे वापस। तो आप माइनस क्या करोगे sir, depreciation amount excluding depreciation on revaluation of asset, उसको हटा के आप माइनस करोगे। उसके बाद दोस्तों मेरे को बताओ डेफर्ड टैक्स का क्या होगा। डेफर्ड टैक्स और डेफर्ड टैक्स जो है वो जहां ऐड करना है ऐड कर देना, जहां लेस करना है लेस कर देना, कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद सर मेरी बात थोड़ी सी ध्यान से सुनो, थोड़े से लास्ट के कुछ चार पॉइंट में आते हैं, फिर वापस से बीच में आएंगे। अब दोस्तों सुनना, आपके कुछ और चीजें एड बैक होगी क्या? अगर आपने कोई प्रोविजन बना रखा है अनअसर्टेन लाइबिलिटीज के लिए, किसके लिए अनअसर्टेन लाइबिलिटीज, मतलब वो लाइबिलिटीज जो आपने एस्टिमेट नहीं कर रखी है। सर अगर आपने लीव एनकैशमेंट का या ग्रेचुटी का लाइबिलिटी बना, ग्रेचुटी का प्रोविजन बना रखा है ऑन सम रीजनेबल बेसिस, जैसे कि एक्चुअरी का रिपोर्ट हो गया, तो ये सारे असर्टेन लाइबिलिटी होते हैं या अनअसर्टेन लाइबिलिटी नहीं होते। तो यहाँ पे जो प्रोविजन फॉर अनअसर्टेन लाइबिलिटी है ना, वो आपका क्या हो जाएगा, वो एड बैक हो जाएगा, असर्टेन वाला एड बैक नहीं होगा। दूसरा provision for diminution in the value of asset, बोलो बोलो क्या बोला मैंने, provision for diminution in the value of the asset. दोस्तों प्रोविजन फॉर डिमिनिशन में ना आपका सबसे बड़ा आता है बैड डेट्स। अगर आपका बैड डेट्स हो रहा है या अगर आपका प्रोविजन फॉर बैड डेट्स हो रहा है ना, तो उस केस में आप क्या करते हो, असेट क्या है आपका, डेटर, उसको डिमिनिश कर रहे हो, मतलब आप क्या उसकी वैल्यू कम कर रहे हो, तो उस प्रोविजन को भी एड बैक कर दिया जाएगा। Next provision for loss of subsidiary company, ये तो आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड दिया होगा। और लास्ट अगर आपने कोई डिविडेंड पे किया है या प्रपोज किया है, this is an appropriation of income, और उसको माइनस नहीं करोगे तो उसको भी आप क्या कर दोगे, एड बैक कर दोगे। सर ये सारी चीजें आप क्या करोगे, एडजस्ट करोगे। उसके बाद सर कुछ स्पेशल पॉइंट्स बचे, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। सर अगर आपने कोई पैसा रिजर्व्स में ट्रांसफर किया।
अमाउंट कैरिड टू रिजर्व्स, अगर आपने अपने पीएनएल से कोई भी पैसा निकाल के रिजर्व्स में लेके गए तो law बोलेगा वापस ला, उसको एड बैक कर और अपना प्रॉफिट बढ़ा दे। तो आप रिजर्व्स में ट्रांसफर करोगे ना तो आप MAT से नहीं बचोगे। और उसके बाद हमने कहा, क्या कहा सर, अगर आप कोई असेट को डिस्पोज कर रहे हो तो जब आपने डिस्पोज किया ना तो रीवैल्यूएशन रिजर्व में जितना भी अमाउंट बचा है वो अमाउंट आपका एड बैक हो जाएगा, अनलेस रीवैल्यूएशन रिजर्व से ला करके आपने पीएनएल में डाल दिया हो। अनलेस आपने पीएनएल में लाके डाल दिया हो, जो भी आपके रीवैल्यूएशन रिजर्व में अमाउंट है वो एड बैक हो जाएगा। सर दो चीजें मैंने बोली रिजर्व की, ये आपका अगर पीएनएल है और आपने पीएनएल से क्या किया, 5 करोड़ रुपए जनरल रिजर्व में डाल दिया, तो law बोलता है भाई उसको वापस एड बैक कर, उस पर MAT लगेगा। पर सर सिमिलरली आपका अगर कोई असेट था और असेट 1 करोड़ का था, आपने उसको बढ़ा के 10 करोड़ का कर दिया, तो रीवैल्यूएशन रिजर्व में कितना गया, 9 करोड़ रुपया। मान लो उस असेट को 10 करोड़ का आपने 10 करोड़ में बेच दिया, तो आपके पीएनएल में तो कुछ नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि यार ट्रांजैक्शन तो आपके रीवैल्यूएशन रिजर्व से एडजस्ट हो जाएगा। मैं आपको अभी पूरा लिख करके नहीं बता सकता राजा, पर क्लास में अपन ने डिस्कस किया था कि आप अगर 10 करोड़ का कर दोगे रीवैल्यूएशन से और फिर बेच दोगे तो पीएनएल में तो कुछ नहीं आया, तो इसलिए हमने बोला रीवैल्यूएशन रिजर्व में जो भी बैलेंस बचेगा ना उसको लाके पीएनएल में एड बैक कर दे ताकि हम उस पर MAT खींच सके। पर ये कब होगा? ये सब तभी होगा जब आपने क्या कर दिया, असेट को सेल आउट कर दिया, असेट को डिस्पोज ऑफ कर दिया। अरे समझ ला का है, समझे? ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनना राजा। उसके बाद क्या लिखा है, amount withdrawn from reserve if credited. Sir अगर आपने रिजर्व से कोई पैसा लाया और उसको आपने पीएनएल में क्रेडिट कर रखा है तो उसको हम अभी इस तरफ राइट साइड में क्या है, माइनस करने का। एक बार ऊपर से देख लेते हैं, कुछ छूटा है क्या माइनस का? नहीं सर, मेजर पॉइंट्स हो गए। अब देखो सर ये 2-3 पॉइंट्स बचे आपके जो माइनस करने, आपको पीएनएल में से माइनस क्या क्या करना होगा। सर मैं आपको करस्पॉन्डिंग ट्रांजैक्शन समझा रहा हूं ताकि आप डेबिट क्रेडिट प्लस माइनस एक साथ कर सको एग्जाम में। अब मेरी बात ध्यान से सुनना सर, अगर आपने कोई पैसा रिजर्व से विड्रॉ करके पीएनएल में डाला, क्या करा, रिजर्व से विड्रॉ करके पीएनएल में डाला, तो उस केस में आप वो वाले पैसे को माइनस कर दोगे। लेकिन माइनस तभी करना अगर वो उसी साल क्या हुआ था, अपने पीएनएल में से रिजर्व्स में ट्रांसफर हुआ था। Such amount shall not be reduced unless, मतलब such amount shall be reduced only if book profit of that year is increased by those reserves और प्रोविजन। अगर आपने अपना बुक प्रॉफिट उस अमाउंट से बढ़ाया था तो ही आप अपने बुक प्रॉफिट को उस अमाउंट से माइनस कर दोगे। अगर बढ़ा हुआ था तभी आप उसको माइनस करोगे। सर क्या कहा इन्होंने, अगर आपका बुक प्रॉफिट उस अमाउंट से बढ़ा हुआ है तभी आप उसको माइनस कर दोगे, पर अगर आप रिजर्व से कोई पैसा निकालोगे तो उसको माइनस कर देना। नेक्स्ट सर, अगर आपने रीवैल्यूएशन रिजर्व से कोई पैसा लाया और उसको पीएनएल में भर दिया तो जितना उस रीवैल्यूएशन पे डेप्रिसिएशन था ना उतने हद तक का आप क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे। मतलब सर रीवैल्यूएशन रिजर्व से अगर डेप्रिसिएशन अगर आपने कहां पे लाया, पीएनएल में लाया, तो मेरी बात ध्यान से सुनना, जितना आपका रीवैल्यूएशन पे डेप्रिसिएशन था उतने अमाउंट तक का आप क्या कर दोगे, यहां पे माइनस कर दोगे। उसके बाद सर अगर आपका अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन और ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस दोनों है तो क्या दोनों माइनस कर देंगे? नहीं सर, हमने MAT के कैलकुलेशन के लिए बोला कि हम which ever is lower minus करेंगे। क्या करेंगे? Which ever is lower. पर याद रखना अगर Company Liquidation में है या Company का मैनेजमेंट गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिया तो उस केस में Company की हालत बुरी है, हम आपका साथ देना चाहते हैं, हम आपको यूएडी, अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन और ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस दोनों माइनस करने दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर तभी जब आपकी बैंड बजी पड़ी है।
ठीक है। उसके बाद सर मैंने क्या कहा, अगर आप कोई सिक इंडस्ट्रियल Company हो starting from the year in which the company became sick, अगर आप सिक इंडस्ट्रियल Company हो तो भी आपको डिडक्शन मिल जाता है। बस, बस इतनी सारी एडजस्टमेंट होती है सर जब आप MAT का एडजस्टमेंट करते हो। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है राजा? ठीक है सर, समझा गया तुमको? अब सर ये तो MAT के एडजस्टमेंट है, जो एडजस्टमेंट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पर आगे का प्रोविजन मेरी बात ध्यान से सुनना एकदम। नॉन एप्लीकेबिलिटी, नॉन एप्लीकेबिलिटी किस चीज की राजा, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनो। MAT provision shall not apply to a foreign company. आप अपने फॉरेन Company को MAT अप्लाई नहीं करोगे अगर दो कंडीशन। पहला, अगर वो ऐसी फॉरेन Company मतलब बाहर की Company है, उस Company के साथ हमारा सेक्शन 90 या 90 ए में अग्रीमेंट है और उस Company का इंडिया में कोई पी नहीं है, मतलब हम उसको पकड़ लेंगे जब चाहे और इंडिया में उसका कोई परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है, MAT छोड़ दे। दूसरा सर, अगर वो Company उस कंट्री के रे-, उस कंट्री के रेसिडेंट नहीं है और जिस कं-, उसको इंडिया में किसी भी रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है तो भी उसको MAT का प्रोविजन नहीं लगेगा। अगर 1990 ए वाली कंट्री है तो उस केस में अगर हमारे, हमारे यहाँ पीई नहीं है तो छोड़ दो, किसी और कंट्री की है और हमारे इंडिया में उसको रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए तो छोड़ दो, दोनों केस में आप उसको एक्सक्लूड कर दोगे। उसके बाद दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, जब भी आप MAT का टैक्स भरते हो ना तो आपको एक CA का रिपोर्ट लेना पड़ेगा कि हमने जो बुक कैलकुलेट, बुक प्रॉफिट कैलकुलेट किया है वो सेक्शन के हिसाब से, क्योंकि Income Tax वाला कहां चेक करते बैठेगा। उसने बोला CA का रिपोर्ट ले ले, और ये CA का रिपोर्ट कब लोगे सर, जब आप ऑडिट रिपोर्ट लेते हो ना उसी के पहले आपको लेना पड़ेगा, ऑडिट रिपोर्ट के समय ही लेना पड़ेगा, स्पेसिफाइड डेट के अंदर। स्पेसिफाइड डेट क्या है, आपका due date of filing return के एक महीने पहले का डेट है। उसके बाद दोस्तों मेरे को एक बात बताओ, क्या आपको जब आप MAT के हिसाब से टैक्स भरते हो, ध्यान से सुनना, जब आप MAT के हिसाब से टैक्स भरते हो मेरे को एक बात बताना, क्या आपको, हेलो, आपका क्या अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन या ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस कहीं भी अफेक्ट होते हैं? नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं, ना जी ना, ये बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं होते हैं। सर क्या आप मेरे को बता सकते हो जो प्रॉफिट आप एसईजेड से कमा रहे हो उस पे MAT देना पड़ेगा? हाँ सर, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था टेन डबल ए वाले प्रॉफिट पे आपको MAT देना पड़ता है। और उसके बाद मेरी बात सुनना, जितने आइटम हमने ऊपर लिखे हैं ना, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ उतना ही एडजस्टमेंट करना। क्वेश्चन आपको भड़काने के लिए क्या करेगा पता है, बोलेगा अरे इस Company ने ना बीस हजार रुपए कैश में पेमेंट कर दिया, तुम बोलोगे हाई ला फोर्टी ए थ्री, अरे घंटा तुम्हारा MAT का प्रोविजन है, MAT बोलता है ये सब एडजस्टमेंट नहीं होगा। दूसरा भड़काएगा कैसे, बोलेगा अरे इस पे तो टीडीएस ही नहीं काटा, अरे घंटा टीडीएस नहीं काटा, कोई हंड्रेड परसेंट या थर्टी परसेंट डिसअलाउ नहीं होगा। तीसरा बोलेगा अरे ये जो पेमेंट है अक्रू तो हो गया था पर इन्होंने ड्यू डेट ऑफ रिटर्न के पहले पे ही नहीं किया इंटरेस्ट का payment, to interest to financial institution है, ये ट्रिगर करेंगे कि फोर्टी थ्री बी लगा दे, पर आप मत लगाना, पीछे हट जाना, बोलना MAT में भाई ने जितना बोला उतना करने का, उससे ज्यादा होशियारी नहीं मारने का। अब दोस्तों अगर आपने MAT के हिसाब से पेमेंट किया है, मतलब आपकी टैक्स लाइबिलिटी कम आ रही थी और आपने MAT का पेमेंट किया है, अब ये जो डिफरेंस है ना इसका आपको क्रेडिट मिलेगा और ये क्रेडिट आप आने वाले पंद्रह असेसमेंट ईयर तक क्या कर सकते हो, सेट ऑफ कर सकते हो। पर सर सेट ऑफ कौन से साल में करोगे पता है, उसी साल में करोगे जहां पे MAT की लाइबिलिटी आ रही है, ना कि नॉर्मल टैक्स लाइबिलिटी। जब आप सेट ऑफ करोगे तो उसी साल में करना जहां पे MAT की लाइबिलिटी आ रही है, ना कि नॉर्मल लाइबिलिटी। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? अब सर उसके बाद लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे से ध्यान से सुन लो, इधर देखो सर।
प्लीज इधर देखो। तो सर मैंने क्या कहा, देखो इसका मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं। एक बहुत प्यारी सी लाइन है कि अगर आपका जो फॉरेन टैक्स क्रेडिट है, जो आपको फॉरेन टैक्स क्रेडिट सेक्शन 90, 90 या 91 में मिलता है, वो अगर आपको क्या लिखा हुआ है, when foreign tax credit allowed, allowed against tax payable under 115JB, MAT में जो अलाउड है, exceed such tax credit admissible against tax payable as per normal provision for computing, uh, for computing credit, ignore such MAT. घंटा समझा, अब समझेगा। देखो सर, फॉर एग्जांपल यहां पे इलस्ट्रेशन से समझो, इधर देखो सर, अगर मेरा फॉरेन टैक्स, यहां पे लिख देता हूं, अगर मेरा फॉरेन टैक्स क्रेडिट था 12 लाख का और मेरा नॉर्मल टैक्स कितना था सर, मेरा नॉर्मल टैक्स था 10 लाख रुपए का। मेरे को बताओ अगर मेरी MAT की लाइबिलिटी आई 15 लाख रुपए, तो जनरली आप क्रेडिट कितना निकालते हो सर? क्रेडिट आप निकालते हो MAT क्रेडिट कि कितना देना था और कितना दिया। तो आप बोलते हो पंद्रह, दस देना था, 15 दिया तो 5 का क्रेडिट आ जाएगा। पर सर यहां पे थोड़ा सा गेम बदलेगा, आपको यहां पे 12 लाख का फॉरेन टैक्स क्रेडिट दिख रहा है। अगर आप नॉर्मल प्रोविजन में जाते तो आपका 10 लाख रुपए का टैक्स था, 12 लाख रुपए का फॉरेन टैक्स क्रेडिट था, लेकिन उसके सामने सिर्फ 10 लाख ही एडजस्ट होते, तो नेट टैक्स आप जीरो भरते। पर इस बार 15 लाख के टा-, MAT लाइबिलिटी के सामने 12 लाख रुपए ex-, adjust हो गया। क्यों? क्योंकि ज्यादा MAT था तो ज्यादा फॉरेन टैक्स क्रेडिट एडजस्ट हो गया। तो आपको नेट कितना पे करा, तीन कर, तीन लाख ही पे करना पड़ा। तो सर आपने जो एक्स्ट्रा 3 लाख दिया है ना, इतने का ही आपको क्रेडिट मिलेगा, ना कि पांच करोड़, ना कि 5 लाख रुपए का, आपको सिर्फ 3 लाख का ही क्रेडिट मिलेगा। क्यों? क्योंकि सर आपको 2 लाख का तो एफटीसी का एडिशनल बेनिफिट मिल गया ना। अगर आप नॉर्मल टैक्स रिजीम में जाते सर, आपको पता है ये 2 लाख का जो एफटीसी था ना, ये कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है, ये इस साल लैप्स हो जाता, तो वो तो तूने MAT में फायदा उठा लिया, तो इसलिए तेरे को सिर्फ तीन करोड़, तीन लाख का क्या मिलेगा, कैरी फॉरवर्ड मिलेगा MAT क्रेडिट के नाम पे। अरे समझे क्या? हाँ सर, उसके बाद आगे मेरी बात ध्यान से सुनना। अब हम लोग पढ़ने वाले MAT विद Ind AS, बहुत ही आसान है अगर तुम लोग समझ जाओगे सर, और आप तो एएस के एक्सपर्ट हो, Ind AS के एक्सपर्ट हो, तुम मेरे को सिखाओगे, पर मेरी बात सुनो सर, मैं क्या कह रहा हूं। Ind AS के केस में आपको क्या एडजस्टमेंट करना पड़ता है दोस्तों? Ind AS के केस में आप दो चीजें ऐड करोगे, दो चीजें लेस करोगे, दो चीजें ऐड करोगे, दो चीजें लेस करोगे। सर Ind AS में नया क्या आता है? ओसीआई। सर ओसीआई क्या है? अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम जो है वो नया आ जाता है। तो हम लोग दो एडजस्टमेंट करेंगे। सबसे पहले, सबसे पहले सर जो भी अमाउंट आपने ओसीआई में क्रेडिट किया है उसको ऐड करो, जो आपने ओसीआई में डेबिट किया है उसको माइनस करो। मतलब सर आपने ओसीआई में एडजस्टमेंट किया है, इसका मतलब आपने पीएनएल में एडजस्टमेंट नहीं किया है, पर आपको तो पीएनएल में एडजस्टमेंट करना चाहिए था। अब सर ओसीआई में दो आइटम होते हैं, एक आइटम जो कभी भी रिक्लासीफाई नहीं होने वाला पीएनएल में, एक जो पीएनएल में रिक्लासीफाई होगा, एक जो कभी भी क्लासीफाई रिक्लासीफाई नहीं होने वाला, एक जो होगा। सर एक जो होगा ना उसको छोड़ दो, जो नहीं रिक्लासीफाई होने वाला उसका एडजस्टमेंट अभी ही दे दो। अगर आपने ओसीआई में माइनस किया है तो पीएनएल से माइनस कर दो, ओसीआई में ऐड किया है तो पीएनएल में ऐड कर दो। So any amount which is credited to OCI under the head item that will not be reclassified to PNL, उसको एड बैक कर दो।
और जो आपने डेबिट किया है उसको माइनस कर दो। सर ये ओसीआई से रिलेटेड एडजस्टमेंट हो गया, पर सर ये जो ओसीआई वाला एडजस्टमेंट है ना, इसमें दो चीजों का एडजस्टमेंट मत करना। दो चीजें कौन से? सबसे पहला रीवैल्यूएशन सरप्लस। आपने अगर किसी भी इंडे, किसी भी असेट का रीवैल्यूएशन किया, सर दो Ind AS है, एक तो Ind AS 16, एक तो Ind AS 38। 16 कहता है पीपीई के बारे में, 38 कहता है इंटेंजिबल एसेट के बारे में। इनका अगर आपने क्या करा है, रीवैल्यूएशन सरप्लस की, रीवैल्यूएशन किया है, तो उसको एडजस्टमेंट करना। और दूसरा सर अगर आपका कोई इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है और उसका आपने फेयर वैल्यूएशन किया एफपीटी ओसीआई Ind AS 109 के हिसाब से, सर आपको पता है एफपीटी पीएनएल होता है और एफपीटी ओसीआई होता है, तो अगर आपने ओसीआई के थ्रू उसका फेयर वैल्यूएशन किया इक्विटी इंस्ट्रूमेंट का, तो ये दोनों का एडजस्टमेंट आप नहीं करोगे। तो कब करेंगे सर? सर इनका एडजस्टमेंट तब करना जब वो रिस्पेक्टिव असेट डिस्पोज हो जाए। जब रिस्पेक्टिव असेट डिस्पोज हो जाए, हो जाए तब आप उसका एडजस्टमेंट करना, उसके पहले आप उसका एडजस्टमेंट मत करना। सर आप समझे क्या? सबसे पहले तो ओसीआई सिर्फ उसी पे ध्यान देना जो रिक्लासीफाई नहीं होने वाला, जो रिक्लासीफाई होगा उसकी ऐसी की तैसी, जो रिक्लासीफाई नहीं होने वाला उसमें जो माइनस किया है वो ऊपर माइनस कर देना, जो उसमें ऐड किया उसको ऐड कर देना। पर रीवैल्यूएशन सरप्लस और इक्विटी इंस्ट्रूमेंट वाले एफपीटी ओसीआई को आप एडजस्टमेंट मत करना। पर सर आपको मेरी बात समझ में आई क्या? उसके अलावा दो और एडजस्टमेंट है दोस्तों। जब आपका मर्जर होता है या डी मर्जर होता है ना, तो उस केस में अगर आप नॉन कैश असेट डिस्ट्रीब्यूट करते हो, मतलब आप कैश देने की जगह कोई और असेट दे देते हो, तो उस केस में आपको क्या करना पड़ता है, amount which is debited to PNL on distribution of non cash asset, उसको क्या करो, एड बैक कर दो, और amount which is credited to PNL on distribution उसको माइनस कर दो। सर देखो Ind AS क्या कहते हैं, अगर आपका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, आप कहते हैं अगर मैंने आपको ये असेट दे दिया, ये असेट मेरे बुक में 1 करोड़ का था, पर जब मैंने आपको दिया उसकी वैल्यू 3 करोड़ हो गई, तो कहते हैं 2 करोड़ रुपया पीएनएल में डाल, 2 करोड़ रुपया पीएनएल में डाल। कौन कहता है? Ind AS, क्योंकि इसकी वैल्यू 3 करोड़ की है, तो तू पीएनएल में 2 करोड़ और डाल, वैल्यू 3 करोड़ हो जाएगी, फिर दे देना। पर सर आपका MAT कहता है इसको रिवर्स कर। रिवर्स मतलब तूने अगर पीएनएल में डाल रखा है उसको माइनस कर, तूने अगर क्रेडिट कर रखा है उसको माइनस कर, और अगर तूने वैल्यू इसकी कम करी है तो उसको एड बैक कर। हम ये वैल्यूएशन को नहीं मानते जो तू डी मर्जर पे कर रहा है on distribution of a non cash asset. क्या आपको मेरी बात समझ में आई राजा? Did you understand? Yes sir. उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनना, ये तो दोनों पॉइंट मैंने आपको बता दिया। सर एक ट्रांजिशन एडजस्टमेंट है जो आप मेरे साथ याद करोगे, क्योंकि आपके क्वेश्चन में आपको दिखने के बहुत हाई चांसेस है। सर जब भी एक Company Ind AS जो है ना अडॉप्ट करती है, तो Ind AS अडॉप्ट करते ही in the year of convergence, मतलब जिस प्रीवियस ईयर में वो Ind AS अडॉप्ट कर रही है उस इंड, उस साल में एक ट्रांजिशन अमाउंट निकल के आता है, और वो ट्रांजिशन अमाउंट अगले 5 साल तक एडजस्ट होता है 1/5 1/5 1/5 करके। तो भैया आपको ट्रांजिशन अमाउंट क्वेश्चन में दिया रहेगा, आप उसको 1/5 1/5 करके क्या करोगे, इंक्रीज और डिक्रीज करोगे एज the case में भी। अब मेरी बात ध्यान से सुनना सर, जब आप ट्रांजिशन अमाउंट निकाल रहे हो ना, तो आपको क्वेश्चन में दो चीजें दी होगी, एक तो कैपिटल रिजर्व दिया रहेगा और दूसरा फॉरेन, फॉरेन ऑपरेशन का ट्रांसलेशन डिफरेंस दिया होगा। ये दोनों चीजों को अपने ट्रांजिशन अमाउंट से हटा देना और उसके बाद 1/5 निकालना। सर क्या हटाओगे, एक तो आपका।
बोलो बोलो क्या हटाओगे? एक तो आपके कैपिटल रिजर्व का अमाउंट और दूसरा आपका ट्रांसलेशन डिफरेंस जो है उसको आप ट्रांजिशन अमाउंट से हटा करके वन फिफ्थ निकालना और इस साल वन फिफ्थ को एडजस्ट या एडजस्ट प्लस या माइनस कर देना। सर आपको मेरी बात समझ में आई। उसके बाद एडवांस प्राइसिंग एग्रीमेंट और सेकेंडरी एडजस्टमेंट का जो है वो हम एनआर के साथ पढ़ेंगे, एनआर टैक्सेशन में मैं लिंक करवा दूँगा। पर दोस्तों उसके बाद लास्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है इन्होंने, इन्होंने यहाँ पे दो बहुत इंपॉर्टेंट केस law बताया। मेरे को बात बताओ, इधर देखो सर, मेरे को बताओ, अगर आप एडवांस, आप अगर MAT में टैक्स भर रहे हो, क्या आपको एडवांस टैक्स भरना पड़ेगा? जी हाँ सर, MAT अपने आप में एक सेल्फ कंटेन्ड कोड है, जितना हमने कहा है उसके अलावा पूरा Income Tax लगेगा। तो आप एडवांस टैक्स भरोगे नहीं भरोगे ना तो टू थर्टी फोर ए और टू, टू थर्टी फोर बी और टू थर्टी फोर सी लग जाएगा। सर ऐसा कहां गया था, कहां किया गया, कहा गया था? ज्वाइंट के केस में, joint CIT versus Rolta India limited के केस में कहा गया था कि ये चीज होगी। कि आपको मेरी बात समझ में आई? अब सर उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेरी बात ध्यान से सुनना। सर आपका, आपको पता है ना कि जब आप MAT निकालते हो, अगर आपका जो net profit as per PNL है उसमें मान लो कोई कैपिटल गेन की इनकम है तो उसको भी आप एडजस्ट नहीं करते, क्योंकि कैपिटल गेन के इनकम का एडजस्टमेंट नहीं लिखा है। मान लो ऐसा हो गया कि आपने एक हाउस प्रॉपर्टी बेचा और उसमें आपको पांच करोड़ का प्रॉफिट आया, वो आपने अपने पीएनएल में डाल दिया, तो उस पर भी आपको MAT भरना पड़ेगा। मैं ये कह रहा था कि अगर आपने कोई घर बेच दिया तो घर बेच के आपको जो भी पैसा मिला, मान लो पांच करोड़ का प्रॉफिट आया, आपने उसको अपने पीएनएल में डाल दिया, तो आप उसको हटाओगे नहीं, उस पर भी MAT देना पड़ेगा। पर सर हमने ये बोला, मान लो अगर इस साल मैंने फिफ्टी फोर ईसी का एग्जेम्पशन क्लेम कर लिया, मान लो पचास लाख का गेन हुआ था और पचास लाख का मैंने इन्वेस्ट कर दिया फिफ्टी फोर ईसी वाले बॉन्ड्स में, तो law कहता है अच्छा वो एग्जेम्प्ट हो जाता, हाँ तो एक काम कर फिर उसको माइनस कर दे या फिर, फिर उसको एक्सक्लूड कर दे। सर ये डिसाइड हुआ था CIT versus metal and chromium platter limited. Sir मेरी बात ध्यान से सुनना, should capital gain exempt, sorry, should capital gain exempt under fifty-four EC which forms part of the net profit be taken into consideration on book profit? Sir इन्होंने बोला क्या बुक प्रॉफिट के कंसिडरेशन में लोगे MAT कैलकुलेशन के लिए? सर इन्होंने कहा नहीं, मतलब इसको बुक प्रॉफिट में मत लो, मतलब आप क्या लोगे, जो कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट है ना उसको आप मत लेना। मतलब अगर आपने फिफ्टी फोर ईसी कमा लिया है उस पर तुमको नॉर्मल टैक्स नहीं लगता तो MAT भी नहीं लगेगा। ये जजमेंट में केस law में डिसाइड हुआ था सर। लॉजिकली आप जब देखोगे तो law में लिखा है जितना एडजस्टमेंट बोला उतना ही करना, पर सर सीबीडीटी ने अपना एक सर्कुलर निकाला और उसमें बोला सुनो भाई, इस साल मेरा अगर कोई नेट इनकम नहीं है, मेरा बस चार करोड़ का एक प्रॉपर्टी बेचा, साढ़े तीन करोड़ का कॉस्ट था, पचास लाख रुपए का क्या है मेरा कैपिटल गेन, मैंने फिफ्टी फोर ईसी में पचास लाख माइनस कर लिया और मेरा नेट प्रॉफिट आया जीरो। अब तुम बोल रहे हो मेरे पीएनएल में पचास लाख है तो उस पचास लाख में मेरे को पंद्रह परसेंट दे दे, ये तो गलत बात है ना, क्यों दूं मैं, मेरे को नहीं देना है। तो सर इन्होंने बोला तू वो वाले प्रॉफिट को हटा दे, तू उसको कंसिडर मत कर। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ सर। उसके बाद सर आगे बढ़ते हैं, वो पॉइंट था बस यहाँ पे आपका MAT का पूरा का पूरा प्रोविजन जो है समाप्त होता है, इससे आपके सारे क्वेश्चंस जो है वो आराम से सॉल्व हो जाएँगे। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना। सर एक चिंदी सा प्रोविजन है, additional income tax on buyback, ये हमने कैपिटल गेन के भी, के भी वक्त पढ़ा था। Additional income tax on buyback, sir क्या है ये एडिशनल Income Tax? हाँ।
सर जब एक Company, मान लो मैं एक Company हूं इंफोसिस, और मैं आके तुमसे मेरे शेयर्स बाय बैक करता हूं, अगर मैं तुमसे मेरे शेयर्स बाय बैक करता हूं, मैं एक डोमेस्टिक Company हूं, तो मेरे को जब मैं तुमको पैसा देता हूं ना, तो मेरे को उस पे एक एडिशनल Income Tax भरना पड़ेगा। बीइंग अ Company कितना टैक्स भरोगे sir? You will pay 20% plus उसके ऊपर सरचार्ज और सेस भरोगे ऑन द डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम। मान लो जब मैंने, तुमने मुझसे शेयर्स लिया था, तो तुमने मुझसे शेयर्स जब लिया था कितने का लिया था? 1000 रुपए का लिया था। अब जब मैं वापस तुमसे खरीद रहा हूं तो तुम मेरे को 2500 में बेच रहे हो, तो जो एक्स्ट्रा 1500 मैंने तुमको दिया है that is nothing but distribution of income. और अगर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है तो उसमें सर 20% का टैक्स जो है कट जाएगा। मैं आपको बता रहा हूं बहुत जल्द इस पे भी अमेंडमेंट आने वाला है और ये लाइबिलिटी भी सामने वाले पे देने वाले हैं ये लोग। पर अभी के लिए क्या है सर, Company को 20% निकाल करके जमा करना पड़ेगा। सर 20% कब करोगे? जैसे ही आप सामने वाले को कंसिडरेशन देते हो ना, उसके 14 डेज के अंदर आपको एडिशनल Income Tax जो है वो जमा करना पड़ेगा। अब सर मेरी बात सुनो, इसके सामने आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा कि भैया मेरे को शेयर्स का बाय बैक करने के लिए ये खर्चा हुआ, फलाना हुआ, ढिमकाना, कुछ भी नहीं। 20% फ्लैट प्लस सरचार्ज प्लस सेस आपको निकाल के देना पड़ेगा। सर अगर आप ये 14 दिन के अंदर नहीं दे पाए तो आपको 1% पर एनम का सिंपल इंटरेस्ट लग जाएगा। और तो और सुनो, आपको असेसी इन डिफॉल्ट भी माना जाएगा। पर एक बार आप अगर उस पर टैक्स भर देते हो ना, तो सामने इंडिविजुअल के हाथ में वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। 1034 ए कहता है सामने वाले से फिर से टैक्स नहीं लेंगे क्योंकि तूने तो 20% भर दिया ना। सर ऐसा पहले सेम प्रोविजन होता था डिविडेंड के केस में, जब आप डिविडेंड दे रहे हो तो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स आपको भरना पड़ता था और आपके हाथ में 1034 में एग्जेम्प्ट होता था। आपने क्या कर दिया, Company की लाइबिलिटी हटा, हटा दी, आपके हाथ में स्लैब में टैक्सेबल कर दिया फॉर डिविडेंड। तो यहाँ पे भी इस पे भी अमेंडमेंट आना बाकी है, पर इसमें अमेंडमेंट आएगा तो ये सिमिलर कॉन्सेप्ट है जिसको ये लोग ऑल्टर कर देंगे। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ सर। उसके बाद यहाँ पे छोटा मोटा पॉइंट दिया हुआ है कि जब मैं आपसे शेयर्स खरीद रहा हूं, बाय बैक कर रहा हूं, तो आपने जब मुझसे शेयर्स खरीदा था तो आपने क्या पैसा दिया था, उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे? सर अगर आपने आईपीओ या एफपीओ लिया था, यानी कि सब्सक्राइब किया था, जो पैसा आपने दिया था वही आपकी वैल्यू मानी जाएगी। पर दोस्तों अगर ये ईसॉप वगैरह है तो हम क्या कहेंगे, fair market value to the extent credited to share capital and share premium. तीसरा सर अगर इशूड विदाउट कंसिडरेशन, मतलब हमने आपको बोनस शेयर दिया था और फिर बोनस शेयर आपसे 2500 रुपए में खरीदे, तो डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम निकालने के लिए 2500 माइनस जीरो करोगे आप। सर आप मेरी बात समझ रहे हो क्या? मेरी हाथ जोड़ रहा हूं मैं आपसे, रिवीजन है राजा, I am assuming that you know all these things. क्या हो रहा है आपको कॉन्टेक्स्ट आना चाहिए सर। इसके लिए आपको ना कैपिटल गेन का सेक्शन नंबर 46 और सेक्शन नंबर 46 ए जो है वो रेफर करना चाहिए। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? अरे बोलो यस और नो, यस और नो, यस और नो सर, यस परफेक्ट। अब आगे बढ़ते हैं सर, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना। Tonnage Taxation की बात करते हैं प्लीज। सर Tonnage Taxation के बारे में क्या बात करते हैं, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना, बहुत शॉर्ट में बताऊंगा। ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आपको न्यूमेरिकल भर सॉल्व करने की हिम्मत चाहिए। बहुत लेंथ में दिया हुआ है इसे मॉड्यूल में, इतना आपको जरूरत नहीं है। आप सिंपल ये समझो Tonnage Taxation किसके लिए होता है सर। अगर एक क्वालिफाइंग Company है जिसको, जिसके पास सर अगर कोई क्वालिफाइंग शिप है, तो वो क्वालिफाइंग Company अगर चाहे तो ऑप्ट कर सकती है कि मैं Tonnage Taxation के हिसाब से टैक्स भरूंगा। अब दोस्तों उसमें मेरी बात ध्यान से सुनना, क्वालिफाइंग Company मतलब एक इंडियन Company जिसका पोएम इंडिया में है, पोएम मतलब प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट, जो आप अपने एनआर टैक्सेशन वाले चैप्टर में पढ़ोगे। और अगर उसके पास कम से कम एक क्वालिफाइंग शिप है, एक क्वालिफाइंग शिप है और उसका मेन ऑब्जेक्ट क्या है? To operate ships. Sir ship own करे या ना करे, लीज पे ले या ना ले, उससे घंटा फर्क नहीं पड़ता, पर वो शिप्स को ओन कर रहा है। दोस्तों ये प्रोविजन जो है ना Tonnage Taxation का, ये इंडियन कंपनीज के लिए है। वैसे ही फॉरेन कंपनीज के लिए एक प्रोविजन बना है 44B में, जो हम एनआर टैक्सेशन में डिस्कस करेंगे। पर दोस्तों क्वालिफाइंग शिप मतलब वो शिप जिसका तीन कंडीशन मीट होता है। सबसे पहले वो रजिस्टर्ड है, उसका कम से कम 15 नेट टनेज है, मिनिमम 15 नेट टनेज है, और उसके पास एक वैलिड सर्टिफिकेट है। Registered, net tonnage more than 15 और उसके पास अगर एक वैलिड सर्टिफिकेट है तो वो क्या बन जाएगा? क्वालिफाइंग शिप बन जाएगा। अब राजा मेरी बात ध्यान से सुनना, अब उसका एक बात याद रखो कि अगर आपका इस बिजनेस से प्रॉफिट है तो उसको सेपरेटली कंप्यूट करो ताकि आपको Tonnage Taxation ऑप्ट करना है कि नहीं करना है आप डिसाइड कर सको। अब सर Tonnage Tax निकालेंगे कैसे? Tonnage Tax निकालने के लिए आपको सबसे पहले निकालना पड़ेगा tonnage income. What is tonnage income? Sir, tonnage income is basically, sir, आपके हर क्वालिफाइंग शिप का हम लोग टनेज इनकम निकालेंगे, डेली टनेज इनकम। और डेली टनेज इनकम में हम लोग number of operating days multiply करेंगे तो हमको हर एक क्वालिफाइंग शिप का क्या आ जाएगा? टनेज इनकम। और ऐसे अलग-अलग क्वालिफाइंग शिप का ऐड करेंगे तो हमको टोटल टनेज इनकम आ जाएगा सर। मतलब एक एक शिप का निकालोगे और एक दिन का निकालोगे। पहले एक दिन का जो निकालोगे उसको बोलते हैं daily tonnage income. Sir daily tonnage income कैसे निकालोगे वो डिपेंड करता है जो आपको मेरे साथ साथ याद करना है। सर पहले तो चार पार्ट डिवाइड कर लो, जि-, देखो जिसमें डिवाइड कर दिया है आपने, टनेज को डिवाइड कर दिया हजार, हजार से दस हजार, दस हजार से पच्चीस हजार और पच्चीस हजार से ज्यादा। सर अगर एग्जैक्ट हजार है तो यहां आएगा पहले वाले कैटेगरी में, एग्जैक्ट दस हजार है तो कहां पे आएगा दूसरे वाले कैटेगरी में, सर एग्जैक्ट पच्चीस हजार है तो यहां पे आएगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनना सर, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना। अगर आपका ये टनेज है तो उसके बाद हमने क्या कहा, कितना रेट लगेगा सर? पहले सौ टन के लिए सात सौ, पहले सौ टन के लिए ईच हंड्रेड टन के लिए सेवन हंड्रेड रुपीज लगेगा, ईच हंड्रेड टन। मतलब क्या सर, अगर मेरा हजार टन है, हजार टन है तो कितने सौ टन हो गए? दस सौ टन हो गए। तो दस टन के हिसाब से कितना लग जाएगा? सात सौ, अ, स-, सत्तर रुपया, यानी कि सात सौ रुपए लग जाएंगे। सर मेरे को बताओ क्या हजार का आपको सात सौ रुपए निकल के आ रहा है क्या? कैसे? हजार टन में कितने सौ टन होते हैं? दस सौ टन होते हैं। और एक सौ टन का कितना लग रहा है? सत्तर। सौ टन नहीं रे, अरे ओ सौ टन नहीं, सौ टन। एक सौ टन का कितना लग रहा है आपका? सत्तर रुपए। तो आपके दस सौ टन के कितने लगेंगे? सात सौ रुपए लगेंगे। वो सात सौ इनकम होगी आपकी। दूसरा सर अगर एक हजार से ज्यादा है, दस हजार तक है, तो आप सौ, सात सौ रुपए ले लोगे। उसके ऊपर एक सौ टन का आप कितना लोगे? फिफ्टी थ्री। और थर्ड स्लैब में एक सौ टन का कितना? फोर्टी टू, और एक सौ टन का ट्वेंटी नाइन। सर तो आपका seventy, fifty three, forty two, twenty nine, ये याद रखना। और ये भी याद रखना पड़ेगा सात सौ, five four seven zero one one seven seven zero, five four seven zero one one seven seven zero. एक बार बोलो सात सौ, five four seven zero one one seven seven zero. Worst case scenario ये याद कर लो seventy, fifty three, twelve, forty two, twenty nine. उसके बाद दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आपका सौ टन के आसपास है तो आप उसको नियरेस्ट, नियरेस्ट हंड्रेड पे मल्टीपल कन्वर्ट करोगे। सर याद रखना एक ton is equal to thousand KG, एक ton is equal to thousand KG. और एक एग्जाम्पल भी डाल रखा है मैंने, अगर आपका forty seven five forty nine ton and आठ सौ केजी है तो आप ऐसा मत करना कि आठ सौ केजी को पहले इसको करके दिखाओ सर, ये आपके हिसाब से कितने टन होंगे, राउंड फिगर करो इसको प्लीज, इसको राउंड फिगर करो।
जल्दी करो। गलत करोगे तो सीखोगे, सही करोगे तो शायद बाद में गलती करोगे। सर ऐसा मत करना कि 800 टन या 800 केजी को तुमने 1000 केजी राउंड ऑफ किया और बोला ये एक टन हो गया, एक टन को ऐड किया आपने बोला 47,550 टन हो गया और इसको राउंड ऑफ करके 47,600 टन कर दिया। ना जी ना सर, ये इसको फर्दर राउंड ऑफ नहीं करोगे, सिर्फ एक बार करोगे। तो एक बार राउंड ऑफ करोगे ना तो ये आपका 47,500 टन ही आएगा, उससे आंसर बदलता है। So this will be rounded off as 47,500 ton. ये आपका पूरा पूरा एक क्वेश्चन का क्रक्स निकल के आ गया, आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो। देखो आपका ड-, हर एक शिप का डेली टनेज इनकम आएगा, उसमें आप operating ship multiply, operating days multiply करोगे तो आपका टोटल टनेज इनकम आ जाएगा। सर ये आपका टनेज इनकम है। अब सर उसके आगे मेरी बात ध्यान से सुनना, जब आप टनेज इनकम निकाल लेते हो ना उसके सामने जैसे सर आपका प्रिजम्पटिव टैक्सेशन होता था वैसे ही ना तो यहाँ पे कोई आपको डिडक्शन मिलेगा, ना तो आपका जो पीजीबीपी लॉस है वो कैरी फॉरवर्ड होगा, और ना ही आपको चैप्टर सिक्स ए का डिडक्शन मिलेगा, कुछ भी नहीं अलाउ करेंगे। बस इस पे तो तेरे को टैक्स देना ही पड़ेगा। अब सर मेरी बात सुनो, ये जो स्कीम है ना ये आपको ऑप्ट इन करना पड़ता है, इसे बैठे बैठे नहीं मिलता है। सर ऑप्ट इन कैसे करोगे? May opt in by applying to the joint commissioner within three months from the date it becomes qualifying company. जैसे ही आप क्वालिफाइंग Company बने उसके तीन महीने के अंदर आप ज्वाइंट कमिश्नर को अप्लाई करो। सर जैसे ही आप अप्लाई करोगे ना एक महीने के अंदर from the end of month joint commissioner बताएगा कि तेरा एप्लीकेशन एडमिट है कि रिजेक्ट। अगर रिजेक्ट कर रहे थे तो देखो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगा। उसके बाद सर एक बार अगर आपने ऑप्ट इन कर लिया तो आपके लिए ये वैलिड कितने समय तक रहेगा? दस साल तक के लिए वैलिड रहेगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ सर। पर अगर आपको टनेज इनकम जो है Tonnage Taxation का, Tonnage Taxation अगर निकालना है ना तो आपको एक अकाउंट बना, बनाना पड़ेगा, Tonnage Taxation रिजर्व अकाउंट, और वहां पे आपके बुक प्रॉफिट का बीस परसेंट आपको क्या करना पड़ेगा, ट्रांसफर। और बुक प्रॉफिट कैसे निकलता है, यहाँ पे इन्होंने कहा सेम एज MAT, जैसे आप MAT में निकालते हो वैसे आप निकालोगे, उसका बीस परसेंट जो है आप TTRC Tonnage Taxation reserve account में ट्रांसफर करोगे। अब मेरी बात समझना सर, ये जो पैसा हमने एक रिजर्व में रखा है उसका क्या यूज करेंगे? तुमको अगले आठ साल के अंदर ना तुमको उसके लिए एक शिप खरीदना है अगले आठ साल के अंदर। पर जब तक शिप नहीं खरीद लेते तब तक आप क्या करो, इसको बिजनेस के लिए यूज करो। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? पर सर बिजनेस के लिए यूज करना मतलब ये नहीं कि तुमने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, नहीं भाई, आगे चल के तेरे को खर्चा करना है, एक शिप खरीदना है। एक बार जब शिप खरीद लिया ना उसको कम से कम तीन साल के लिए होल्ड करना, three years from the end of previous year. अगर तूने उसके पहले बेच दिया तो भी तूने कांड किया और तू फंसेगा। और सब, और अब उसके बाद एक क्वेश्चन आएगा, मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है सर। तो मैंने क्या कहा यहाँ पे देखो, अब क्या होगा राजा, अगर आपने दो तरह का फेलियर किया है, पहला failure to utilise the reserve for the given purpose, तुमने बीस परसेंट रिजर्व में ट्रांसफर किया, अब तुमको वो बीस परसेंट शिप के लिए यूज करना चाहिए था, पर तुमने अगर नहीं किया तो हम निकालेंगे तुम्हारा relevant shipping income. Sir relevant shipping income मतलब क्या है, जो भी आपका कोर एक्टिविटी है उससे जो इनकम आ रही है और जो इंसिडेंटल एक्टिविटी से इनकम आ रही है वो एक्चुअल में जो प्रॉफिट है ना वो आपका रेलेवेंट शिपिंग इनकम हो जाएगा। सर रेलेवेंट शिपिंग इनकम में से आप क्या करोगे, आप प्रपोर्शन निकालोगे।
कि कितना टोटल रिजर्व बनाया था और उसमें से कितना मिसयूटिलाइज किया, और जितना आपने मिसयूटिलाइज किया ना वो टैक्सेबल इनकम बन जाएगा। मतलब मान लो सर आपने रिजर्व 10 करोड़ का बनाया था और उसमें से आपने 4 करोड़ को मिसयूटिलाइज कर लिया और आपका रेलेवेंट शिपिंग इनकम कितना था 5 करोड़ का, तो 5 करोड़ इंटू जितना आपने गलत यूज किया 4 करोड़ डिवाइडेड बाई 10 करोड़, यानी कि 40%, यानी कि 2 करोड़ जो है वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। सिमिलरली सर अगर आपने आपको टीटीआर में 20% भेजना चाहिए था, मतलब आपको मान लो टीटीआर में 10 करोड़ भेजना चाहिए था, पर आपने शॉर्ट ट्रांसफर किया, तो आपका रेलेवेंट शिपिंग इनकम इनटू जितना आपका शॉर्टफॉल है, आपने 10 करोड़ की जगह मान लो 8 करोड़ भेजा, तो आपने कितना शॉर्ट भेजा, 2 करोड़ भेजा, तो into 2 crore divided by 10 crore is equal to 20% of relevant shipping income, ये आपका टैक्सेबल इनकम मान लिया जाएगा। मतलब हम आपके रेलेवेंट शिपिंग इनकम लेके आपको धमका रहे हैं। अच्छा 100 करोड़ भेजना, 10 करोड़ भेजना था, 8 करोड़ भेजा, हाँ 20% टैक्स लगा दे। 20% किसका, आपके रेलेवेंट शिपिंग इनकम के। सिमिलरली सर अगर आपने क्या किया, आपने भेज तो दिया पर गलत मिसयूज किया, तो जितना मिसयूज किया ना उतना परसेंट तुम्हारा इनकम मान लिया जाएगा, उस पर टैक्स लग जाएगा। लेकिन सर मेरी बा-, मैं एक बात बताऊं, आप ना रेलेवेंट शिपिंग इनकम के लिए प्रॉफिट फ्रॉम कोर एक्टिविटीज और प्रॉफिट फ्रॉम इंसिडेंटल एक्टिविटीज लोगे, लेकिन you will exclude profit from incidental activities if more than ten point point two five percent of the core activity. अगर 0.25% से ज्यादा है तो आप उसको एक्सक्लूड कर देना। मेरी बात सुनो, profit from incidental activities. Sir आपको मेरी बात समझ में आया? Separate books of accounts maintain करना पड़ेगा और CA का रिपोर्ट फर्निश करना पड़ेगा अगर आप Tonnage Taxation के लिए ऑप्ट इन कर रहे हो। स्वाहा। सर अगला सेक्शन पढ़ो, companies under, company under the liquidator. इधर देखो, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऐसी की तैसी मेरी बात सुनो। जब Company का Liquidation होगा तो Company में एक लिक्विडेटर अपॉइंट होता है। अब लिक्विडेटर चल के जाएगा किसके पास, वो जाएगा एओ के पास और बोलेगा हाय मैं आ गया, देख कौन आया है। असेसिंग ऑफिसर को बोलेगा hi myself liquidator of the company. Assessing officer बोलेगा रुक जा, मैं पहले मेरा हिसाब बता देता हूं। असेसिंग ऑफिसर को मिलेगा 3 महीने का समय, जिसके अंदर वो बताएगा एक ऐसा अमाउंट जिसमें उसका पेट भर जाएगा। तो मान लो असेसिंग ऑफिसर ने क्या बोला, 3 करोड़ रुपए मेरे को टैक्स के लगने वाले हैं। तो ये आ, एक बार वो आ गया ना 3 करोड़ रुपए लगने वाले, उसके बाद लिक्विडेटर को क्या करना पड़ेगा, 3 करोड़ रुपए साइड में रखने पड़ेंगे जो उसको बाद में Income Tax वाले को देना पड़ सकता है। पर सर सुनो, जब तक सामने वाला बताता नहीं कि कितनी टैक्स लाइबिलिटी आ सकती है Company की, तब तक जो लिक्विडेटर है ना कोई भी असेट बेचेगा नहीं। अगर उसको बेचना है तो उसको बड़े लोगों का पीसीसी, सीसी, पीसीसी सबका अप्रूवल लेना पड़ेगा। और एक बार अगर आ गया कि 3 करोड़ रखना है तो उसको साइड रख के बाकी बेच सकता है, पर अगर उतना भी नहीं रख पा रहा है ना तो फिर से बड़े लोगों का अप्रूवल लेना पड़ेगा। सर आपको मेरी बात समझ में आ गई? हाँ, पर सर हम आपको बेचने से मना कर रहे हैं, पर 3 केस में हम आपको मना नहीं कर सकते। पहला, अगर आप बेच के टैक्स पे करने वाले हो, हाँ बिंदास पर कोई टेंशन नहीं है। दूसरा, आप अगर बेच के सिक्योर्ड क्रेडिटर को पेमेंट करने वाले हो, या तीसरा आप बेच के खर्चा निकालने वाले हो Liquidation का या वाइंडिंग अप का, तो हम आपको बेचने से रोक नहीं सकते। और सर सुनो, अगर लिक्विडेटर ने बिना परमिशन के बेच दिया तो जो Company की टैक्स लाइबिलिटी आएगी ना उसके लिए लिक्विडेटर पर्सनली लायबल हो जाएगा। क्या लिखा है सर? पर्सनली लायबल हो जाएगा। पर ये सब बातें तुम करते रहो, हमारा इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड ओवरराइड कर जाता है।
इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड ओवरराइट कर जाता है, मतलब तुम्हारी सारी बातों की ऐसी तैसी कर दी इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड ने। तुमको समझ आया मेरी बात? उसके बाद सर आगे बढ़ते हैं। एक बात याद रखना, Company की अगर कोई लाइबिलिटी और वो ना पे करे उसके डायरेक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फर्म की लाइबिलिटी है ना पे करे तो पार्टनर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं जॉइंटली एंड सेवरली। एलएलपी की लाइबिलिटी है ना पे करे तो पार्टनर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं जॉइंटली एंड सेवरली। ये बात याद रखना। जॉइंटली एंड सेवरली मतलब क्या? चार पार्टनर थे, चार में से एक, एक डिसॉल्व हो गया तो बाकी तीनों से भी ना पैसा आप निकलवा सकते हो, जरूरी नहीं है कि चौथे पार्टनर से भी निकलवाना है। सर ये याद रखना, इस पे क्वेश्चन आता है। और Company की लाइबिलिटी के लिए असेसिंग ऑफिसर आपको डायरेक्टली लाइबल कर सकता है, कोई नहीं रोक सकता। क्या तुमको मेरी बात समझ में आई? अरे बोलो, did you understand और did you not understand? बोलो यस और नो। चलो सर अब आगे बढ़ते हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना। Alternate Minimum Tax बहुत आसान है, Alternate Minimum Tax कुछ भी नहीं है, बस फर्क ये समझना MAT और AMT में क्या फर्क है। MAT Company के लिए था सिर्फ, ये अदर देन Company सबके लिए अप्लाई होता है। लेकिन अगर आपका एडजस्टेड टोटल इनकम जो है, अगर आपका एडजस्टेड टोटल इनकम 20 लाख से कम है तो ये प्रोविजन आपको अप्लाई नहीं होता है। क्या कहा मैंने? ये प्रोविजन सबके लिए अप्लाई होता है, लेकिन अगर आपका एडजस्टेड टोटल इनकम क्या होता है वो मैं बताऊँगा, तो उसके वो अगर 20 लाख या उससे कम है तो तेरे को कोई AMT भरने की जरूरत नहीं है। सर अब AMT कितना भरोगे? सर इन्होंने कहा AMT का परसेंटेज 18.5% है, MAT था 15%, AMT का परसेंटेज है 18.5%, पर अगर आप आईएफएससी वाले हो तो 9%। सर आईएफएससी वालों के लिए तो MAT भी 9% है और ये भी 9% है। और अगर आप कोऑपरेटिव सोसाइटी हो ना तो आपको इनका नया नाटक शुरू हो गया है भाई अभी कोऑपरेटिव सोसाइटी वालों का, उनके लिए हमने बोल दिया तुम्हारा 15% रहेगा। सर पर ये एडजस्टेड टोटल इनकम क्या है? तीन चीजें ऐड करोगे आप, जो भी आपका टोटल इनकम निकल के आया उसमें सबसे पहले चैप्टर 6 से वाला जितना भी डिडक्शन है ऐड कर देना। पर अगर आप कोऑपरेटिव सोसाइटी हो तो सेक्शन 80P ऐड करने की जरूरत नहीं है, वो वैसा का वैसे रहने देना, उस पे AMT नहीं लगेगा। दूसरा सर आपने अगर सेक्शन टेन डबल ए में कोई डिडक्शन क्लेम किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो टेन डबल ए डिडक्शन को क्या कर देना, एड बैक कर देना। और तीसरा अगर आपने 35 एडी में भी कोई डिडक्शन क्लेम किया है उसको एड बैक कर देना। पर जब आप 35 एडी एड बैक करोगे तो नॉर्मल जो आपको डेप्रिसिएशन मिलता है वो तो माइनस करोगे, तो आप एक नोशनल डेप्रिसिएशन का अमाउंट माइनस कर दोगे। तो तीन चीजें ऐड करोगे सर, पहला चैप्टर 6 ए, दूसरा टेन डबल ए, तीसरा 35 एडी एड बैक करना, पर 32 के हिसाब से नोशनल डेप्रिसिएशन माइनस कर देना। अब सर आप अगर AMT भरना चाहते हो ना, CA का रिपोर्ट लगेगा, आपको AMT का प्रोविजन नहीं लगेगा अगर आपने बीएसी, बीएडी या बीएई ऑप्ट कराए, कैरी फॉरवर्ड 15 साल के लिए करोगे क्या AMT का क्रेडिट, और उसके बाद सर फॉरेन टैक्स क्रेडिट का पॉइंट वही है जो आपके MAT में था। और लास्ट में याद रखना अगर आपको तीन केस में MAT AMT नहीं लगेगा, पहला अगर आप रेसिडेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी हो जो 115 बीएडी बीएई के लिए ऑप्ट करे हो वही बात है। सर अगर आप इंडिविजुअल हो जिसने 115 बीएसी के लिए ऑप्ट किया वही बात है। और तीसरा सर अगर आप स्पेसिफाइड फंड हो जिसने टेन फोर डी में स्पेसिफाइड फंड हो, हम पढ़ेंगे सर इसके बारे में, तो स्पेसिफिक फंड अगर टेन फोर डी वाले हो तो आपको AMT का प्रोविजन नहीं लगेगा। अब सर हमारे लिए क्वेश्चन ये अराइज होता है, आपने बोला टेन डबल ए का डिडक्शन ऐड करना, पर ये टेन डबल ए का डिडक्शन है क्या? अगर आप एसईजेड में स्पेशल इकोनॉमिक जोन में जाके यूनिट क्रिएट कर रहे हो, और सर आपने क्या किया था पता है, आपने एसईजेड में रजिस्ट्रेशन।
थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 के पहले ले लिया था और आपने अपना ऑपरेशन थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 के पहले शुरू कर दिया, तो उस केस में क्या माना जाएगा, आपको एलिजिबल माना जाएगा फॉर डिडक्शन अंडर टेन डबल ए। मतलब सर ये अभी आज के डेट में प्रैक्टिकली रेलेवेंट नहीं है, आज के डेट में आपको ये टेन डबल ए डिडक्शन नहीं मिलेगा, पर कुछ पुराने लोग हैं जिनको अभी भी क्या मिलता आ रहा होगा, ये डिडक्शन मिलता आ रहा होगा। सर कितना डिडक्शन मिलेगा? भैया तेरा जितना भी एक्सपोर्ट का प्रॉफिट है ना उसको माफ कर देंगे। कैसे? शुरू के पांच फर्स्ट फाइव ईयर्स में हंड्रेड परसेंट माफ, सेकेंड फाइव इयर्स में फिफ्टी परसेंट माफ, थर्ड तीसरा फाइव ईयर में जो है ना, मतलब जो इलेवेंथ से फिफ्टींथ ईयर है वहां पे भी फिफ्टी परसेंट माफ कर देंगे, लेकिन थर्ड फाइव ईयर में एक कंडीशन आ जाएगा कि फिफ्टी परसेंट माफ तो कर देंगे लेकिन तेरे को अमाउंट ट्रांसफर करना पड़ेगा एसईजेड री इन्वेस्टमेंट रिजर्व में। कहां पे? एसईजेड री इन्वेस्टमेंट रिजर्व में ट्रांसफर किया तो जितना किया उतना मिल जाएगा, अप टू मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट। तो सर पहले के पांच साल हंड्रेड परसेंट, उसके बाद साल पचास परसेंट, नो क्वेश्चन आस्क्ड, और उसके बाद के पांच साल में तुमको एसईजेड री इन्वेस्टमेंट रिजर्व में डाले तो उसका पचास परसेंट तक मिल जाएगा। सर आपको मेरी बात समझ में आई? पर यहां पे इन्होंने फाइनेंस एक्ट 23 में एक अमेंडमेंट किया राजा, और सुनो ना, और उन्होंने बोला रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है, प्रोविजन खत्म हो गया, आज इररिलेवेंट हो गया, फिर भी सो के उठे, और सो के उठते हैं ना तो उठते जरूर है, कहते लिख देते ना, क्या फर्क पड़ता है, लगेगा कुछ हम बजट बना रहे हैं। तो सर इन्होंने क्या बोला, वन थर्टी नाइन में रिटर्न भरेगा तभी टेन डबल ए का तेरे को डिडक्शन मिलेगा, वरना घंटा नहीं मिलेगा। पर सर सवाल यह है एक्सपोर्ट प्रॉफिट मतलब क्या? सर एक्सपोर्ट प्रॉफिट मतलब आपका total profit into export turnover upon total turnover, total profit into export turnover upon total turnover. Sir export turnover मतलब मेरी बात ध्यान से सुनना, कोई भी ऐसा टर्नओवर जिसका कंसिडरेशन जो है ना वो आपको इंडिया में मिला है लेकिन कन्वर्टेबल फॉरेक्स में मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया में मिला है लेकिन कन्वर्टेबल फॉरेक्स में मिला है, इंडिया में लेकिन कन्वर्टेबल फॉरेक्स में। लेकिन सर चार चीजें ऐसी है जो एक्सपोर्ट टर्नओवर में नहीं आती। सबसे पहला, इस पे आपको पता है क्वेश्चन आता है, जिन्होंने क्वेश्चन बैंक किया है you know that this will not come, ठीक है। तो प्लीज मेरी बात सुनो सर, आपको क्या कहा मैंने? मैंने ये कहा कि आपके एक्सपोर्ट टर्नओवर में चार चीजें नहीं आएगी, मेरे साथ साथ रिपीट करो ना प्लीज। सर पहला क्या नहीं आएगा? फ्रेट, फ्रेट, फ्रेट। एक बार बोल दो, तुम भी बोल दो, तुमको कसम तुम्हारे डीटी के पेपर की, सर कसम लग गई मस्त, मतलब दो मार्क्स आ जाएंगे, बोल दो। क्या बोला मैंने? हाँ अब तुम्हारी आवाज निकली, तब से हम्म, मुंह में तुम गुटखा दबा के बैठे थे। मेरी बात सुनो राजा, क्या बोला मैंने? मैंने बोला फ्रेट, पहले तो फ्रेट, दूसरा ये टेलीकॉम के चार्जेस, कौन से चार्जेस? जो आपके टेलीकम्युनिकेशन के चार्जेस है। तीसरा जो आपका इंश्योरेंस है with respect to delivery outside India. Sir जो डिलीवरी आउटसाइड इंडिया के लिए आप इंश्योरेंस लेते हो वो भी टर्नओवर में नहीं लेना, क्योंकि वो एक तरह का रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंस है। और चौथा, कोई भी एक्सपेंडिचर जब आप फॉरेन करेंसी में करते हो वो सब एक्सक्लूड कर दो, और वो चीजें जो है वो अगर आपके एक्सपोर्ट टर्नओवर में नहीं आएगी ना, उसको टोटल टर्नओवर में से भी हटाना। इस पे आपको पता है पूरा पूरा क्वेश्चन आता है। सर आप अपने एक्सपोर्ट टर्नओवर में मान लो फ्रेट एक्सपेंस हटा रहे हो तो आप टोटल टर्नओवर से भी फ्रेट एक्सपेंस जो है वो हटा दोगे जो टोटल लेवल पे। तो फ्रेट एक्सपेंस, टेलीकॉम चार्जेस और insurance with respect to delivery outside India and any expenditure in foreign currency, ये सारी चीजें आपकी एक्सक्लूड हो जाएगी। सर उसके बाद याद रखना ब्रॉड फॉरवर्ड, अच्छा सर ये भी इंपॉर्टेंट है, जब आप प्रॉफिट फ्रॉम एसईजेड लोगे टोटल प्रॉफिट, तो उसमें ना एंसिलरी प्रॉफिट्स मत लेना। जैसे कि मेरे पास कोई इंपोर्ट एंटाइटलमेंट था, उस इंपोर्ट एंटाइटलमेंट को बेच के मेरे को दो करोड़ का प्रॉफिट हुआ, उसको तुम कंसिडर नहीं करोगे, उसको चुपचाप क्या कर देना राजा, इग्नोर कर देना। उसके बाद दोस्तों ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस का क्या होगा सर? आपके पास दो ट्रीटमेंट है ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस का क्या होगा सर? पहला सर, पहला ऑप्शन ये है, आप ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस को इग्नोर कर दो क्योंकि वो चैप्टर सिक्स का पार्ट है और उसका इफेक्ट नहीं दिया जाएगा। या दूसरा ये है कि चैप्टर सिक्स को भी एप्लीकेबल होगा तो आप उसको टेन डबल ए के बाद चैप्टर सिक्स को भी एडजस्ट करोगे। सर दो ऑप्शन है, आप दोनों में से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हो और उसको ऑल्टरनेट आंसर में अपने ऑप्शन को लिख देना जब आप लिख रहे हो प्रॉपरली कि हम कौन सा ऑप्शन चूज कर रहे हैं। सर एसीजेड आरआर अकाउंट का क्या यूज होगा दोस्तों? आपको प्लांट एंड मशीनरी खरीदनी पड़ेगी within three years from the end of financial year. सिर्फ तीन साल मिले हैं और जब तक तुम प्लांट एंड मशीनरी नहीं खरीदते तब तक तुम, तुम उसको बिजनेस पर्पस के लिए यूज करना, और अगर तीन साल में नहीं यूज किया या मिसयूज कर लिया तो उसको डीम्ड इनकम मान लिया जाएगा। पर सर ध्यान रखना, एसईजेड में जो यूनिट है वो ना तो स्प्लिट अप या रिकंस्ट्रक्शन से बना है और ना ही यूज प्लांट एंड मशीनरी है। इसके पॉइंट्स आपने क्लास के शुरू में पढ़ा था। और एक बात ध्यान से सुनना, जो भी आपका कन्वर्टेबल फॉरेक्स आया है, जो भी आपको सेल प्रोसीड इंडिया में मिला है within six months from the end of financial year, जब साल खत्म होता है उसके छह महीने के अंदर मिल गया और such period as competent authority में अलाउ, ये तेल लेने गया, इन्होंने बोला भैया पेमेंट जो है ना वो छह महीने के अंदर आ जाना चाहिए। सर ये फेमा से आ रहा है कि जब तुमने कोई सेल किया है तो सेल कंसिडरेशन जो आपको फॉरेक्स में मिलने वाला है वो छह महीने के अंदर इंडिया में आ जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि बुक्स में रिसीवेबल दिखाए जा रहे हो, नहीं भैया देखो ना, सो के उठे, प्रोविजन इतने सालों से चल रहा है, दो हज़ार छह में बना था, अभी सो के उठे ये लोग। आगे क्या लिखा है सर, ये लोगों को अगर आपको बोला गया सेल कंसिडरेशन इंडिया में ले आना, पर सर अगर इंडिया के बाहर आपका कोई सेपरेट अकाउंट है उसमें भी अगर वो पैसा आ गया ना तो उसको डीम्ड रिसीव्ड इन इंडिया मान लिया जाएगा। अगर इंडिया के बाहर बैंक अकाउंट है पर एक सेपरेट अकाउंट है पर आप ही का है, उसमें भी अगर पैसा आ गया ना तो डीम्ड रिसीव्ड मान लिया जाएगा। अब दोस्तों उसके बाद इन्होंने कहा loss under seventy two and seventy four can be carried forward and set off, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तुम्हारे लॉसेस कैरी फॉरवर्ड और सेट ऑफ हो जाएँगे। सर ये किसके बारे में बात करता है? ये बात करता है आपके पूरे के पूरे बोलो सेक्शन टेन डबल ए के डिडक्शन के एसीजेड के बारे में। अरे समझा क्या तुमको? चलो सर, तो फिर अगला टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं अब असेसमेंट ऑफ पार्टनरशिप फर्म, जिसमें हम लोग पूरा पार्टनरशिप फर्म का असेसमेंट करेंगे। कुछ हमने पीजीपीपी पढ़ते वक्त छोड़ दिया था, उसको भी यहाँ पे कवर कर लेंगे। मेरी बात एकदम ध्यान से सुनिएगा। सर ऐसे पार्टनरशिप फर्म में क्या होता है, मेरी बात ध्यान से सुनना दोस्तों। सबसे पहले पार्टनरशिप फर्म का आपको रेसिडेंशियल स्टेटस निकालना पड़ेगा। पार्टनरशिप फर्म का रेसिडेंशियल स्टेटस उसके पार्टनर के रेसिडेंशियल स्टेटस में बहुत ज्यादा डिपेंड नहीं करता है, बहुत ज्यादा क्या बिल्कुल भी नहीं करता। अगर उसका प्लेस ऑफ कंट्रोल या मैनेजमेंट जरा सा भी इंडिया में होगा, हल्का सा तो थोड़ा सा भी होगा ना, तो उसको हम रेसिडेंशियल स्टेटस में रेसिडेंट बोल देंगे और उसके इनकम पे टैक्स लग जाएगा थर्टी परसेंट टैक्स, सरचार्ज लगेगा बारह परसेंट अगर एक करोड़ से ऊपर का इनकम है, और चार परसेंट का सेस लगेगा। अब एक बात याद रखना सर, पार्टनर्स के बारे में बेसिकली आपको एक प्रोविजन बताऊं तो पार्टनर्स जो पा, पार्टनरशिप फर्म अपने पार्टनर्स को जो भी शेयर ऑफ प्रॉफिट देता है वो उसके हाथ में सेक्शन टेन टू ए में एग्जेम्प्ट हो जाता है, टेन टू ए में एग्जेम्प्ट हो जाता है। सर रेम्यूनरेशन का क्या होता है वो सेक्शन फोर्टी बी बताता है, अभी मैं आपको बता देता हूं क्या होता है। दोस्तों आपका जो फर्म होता है ना, सेक्शन 40 बी बोलता है कि फर्म जो है वो अपने पार्टनर को रेम्यूनरेशन अगर देता है तो चार कंडीशन देखो। सबसे पहला जो रेम्यूनरेशन वो दे रहा है ना, वो सिर्फ और सिर्फ वर्किंग पार्टनर को दे रहा है, नॉन वर्किंग पार्टनर को नहीं। दूसरा, रेम्यूनरेशन जो है वो डीड के हिसाब से ऑथराइज्ड है, और जब आप डीड में ऑथराइज करोगे ना, ओए राजू ध्यान से सुनियो सुनियो, पेपर बिगड़ जाता है। मेरी बात सुनो सर, क्या बोला मैंने? पहला तो वर्किंग पार्टनर, दूसरा अभी अभी ताजा ताजा बना, गंदा है ना, जब गंदा गंदा समझे तो समझ जाना ताजा है, अच्छा है मतलब घर में बना के आए होंगे। मेरी बात सुनना सर, मैंने क्या कहा? वर्किंग पार्टनर, दूसरा डीड में लिखा होना चाहिए, तीसरा जिस पीरियड के लिए रेम्यूनरेशन दे रहे हो ना वो भी डीड में लिखा होना चाहिए। तुम डीड को चेंज कर सकते हो प्रोस्पेक्टिवली, पर डीड को तुम रेट्रोस्पेक्टिवली चेंज नहीं कर सकते। और चौथा सर, आप ना एक लिमिट के अंदर ही रेम्यूनरेशन दे सकते हो अपने वर्किंग पार्टनर्स को मिला करके। दूसरी तरफ सर, आप अपने वर्किंग पार्टनर्स को क्या देते हो, आप अपने पार्टनर्स को क्या देते हो? इंटरेस्ट। सर आप इंटरेस्ट कैसे देते हो? आप अपना इंटरेस्ट देते हो किसी भी पार्टनर को देते हो, पर वो भी आपके डीड में लिखा होना चाहिए। सर इंटरेस्ट किस पे देते हो? Current account, capital account, loan पे, किस पे? अरे तुमको जिस पे देना है दे दो, पर सर यहाँ डीड में लिखा होगा तभी दोगे। डीड में लिखा है करंट पे देना, करंट पे देना, डीड में लिखा है कैपिटल पे देना, कैपिटल पे देना। तीसरा सर पीरियड भी आपका डीड में लिखा होना चाहिए। और चौथा सर मैक्सिमम इंटरेस्ट आप 12% पर एनम दे सकते हो, उससे ज्यादा नहीं। अब सर मेरे को बताओ रेम्यूनरेशन का क्या लिमिट है? रेम्यूनरेशन डिपेंड करता है आपके बुक प्रॉफिट पे। सर बुक प्रॉफिट पे क्या कि आपका बुक प्रॉफिट अगर नेगेटिव है ले, से लेके 3 लाख तक है तो आप बुक प्रॉफिट का कितना दोगे? 1,50,000 और 90% विचएवर इज हायर। और 3 लाख के ऊपर का जो अमाउंट है ना उस पे आप दोगे 60%। और सर ये स्लैब मेथड है। स्लैब मेथड क्या, अगर मान लो आपका 10 लाख का बुक प्रॉफिट है तो शुरू के 3 लाख के लिए आप 90% यानी कि 2,70,000 और बाकी के चा-, बाकी के 7 लाख के लिए आप 60% यानी कि 4,20,000, तो टोटल कितना हो गया 6,90,000। कुछ सही है कि गलत है सर? सब कुछ सही है। इतना आप क्या दोगे, इतने तक का रेम्यूनरेशन आपको अलाउड है। पर सर मान लो अगर आपने 8 लाख का रेम्यूनरेशन दे दिया तो हाँ तू दे दे, कोई दिक्कत नहीं है, पर तेरे को फर्म के हाथ में डिडक्शन सिर्फ 6,90,000 का मिलेगा और उतना ही जितना फर्म को डिडक्शन मिला उतना ही पार्टनर्स के हाथ में पीजीबीपी इनकम टैक्सेबल हो जाएगा। सर याद करो सेक्शन 28 ऑफ पीजीबीपी कहता है any salary, interest, commission, remuneration etcetera received by a partner from his firm in what's in any name whatsoever, उसको हम पीजीबीपी में टैक्सेबल कर देंगे। तो सर ये पीजीबीपी में जाकर के क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। सर आपको मेरी बात समझ में आई, ये जितना डिडक्शन मिलेगा उतना ही टैक्सेबल हो जाएगा। ऊपर का जो डिसअलाउ हो गया, ये 1,10,000 डिसअलाउ हो गया ना, ये पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो तो फर्म के हाथ में ही टैक्स लग गया ना, तो उसमें वापस से टैक्स देने की जरूरत नहीं है। अब सर सबसे बड़ा सवाल ये आता है, बुक प्रॉफिट क्या होता है? सर बुक प्रॉफिट मतलब मेरी बात ध्यान से सुनना, आप पूरा का पूरा पीजीबीपी इनकम निकाल, पीजीबीपी का डिडक्शन निकाल, पीजीबीपी इनकम निकालोगे, जैसे आप निकालते हो सेक्शन 30 से 43 बी के डिडक्शन के बाद, और उसमें चुपचाप ऐड कर देना जो रेम्यूनरेशन तुमने माइनस किया है, जितना भी रेम्यूनरेशन माइनस किया था उतना ऐड बैक कर देना ताकि तुमको तुम्हारा बुक प्रॉफिट मिल जाएगा। सर कुछ बातें बता दूँ, क्या आपका सेक्शन 32 वाला डेप्रिसिएशन माइनस होगा? हाँ सर। क्या आपका अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन माइनस होगा? हाँ सर, क्योंकि वो भी 32(2 में ही आता है।
क्या आपका ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस और सेट ऑफ लॉस एडजस्ट होगा? क्या आपका set off loss, brought forward loss जो है वो एडजस्ट होगा? नहीं सर, वो नहीं एडजस्ट होगा, क्योंकि लॉसेस जो है वो सेक्शन 72 वाले सीरीज में है, वो पीजीबीपी वाले एडजस्टमेंट में नहीं आएगा और उसमें आप रेम्यूनरेशन ऐड कर देना। सर एक बात बोलूं क्या, किसी को बताना मत, यहाँ पे ना इंटरेस्ट एड बैक नहीं होता है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, झूठ झूठ गलत गलत कर देते हैं। यहाँ पे इंटरेस्ट ऐड नहीं होता है, सिर्फ क्या ऐड किया तुमने, रेम्यूनरेशन। सर इंटरेस्ट चुपचाप 12% अलाउ कर दोगे, बाकी डिसअलाउ कर दोगे, उसके अलावा यहाँ पे वापस इंटरेस्ट को एड बैक नहीं करोगे। क्यों? आपको सिर्फ रेम्यूनरेशन ऐड करना है और उस अमाउंट पे आपको अपना प्रॉफिट निकालना है सर, उस पे अपना आपको रेम्यूनरेशन निकालना है। सर ये आपका फोर्टी बी हो गया। अब दोस्तों उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनना, फोर्टी बी पूरा खत्म। उसमें एक और कॉन्सेप्ट था, मैं आपको बता देता हूं, representative partner in representative capacity. Sir अगर मान लो एचयूएफ जो है वो एक फर्म में पार्टनर बनना चाहता है तो वो सीधा नहीं बन सकता, वो एक रिप्रेजेंटेटिव लेके आता है जो मान लो मोस्टली उसका कर्ता होता है, और कर्ता जो है वो क्या बन जाता है, फर्म में पार्टनर बन जाता है। पर सर नाम का पार्टनर कौन है, कर्ता, पर असल में पार्टनर कौन है, एचयूएफ। अब सो दोस्तों तीन ट्रांजैक्शन हो सकता है। सबसे पहला, आपने अगर कोई इंटरेस्ट का पेमेंट किया, किसको आपने इंटरेस्ट को पेमेंट किया, कर्ता को, तो सवाल ये उठता है तूने पेमेंट किया तो सही, पर किसके किस कैपेसिटी में किया? वो एचयूएफ का रिप्रेजेंटेटिव है उस कैपेसिटी में किया कि कर्ता खुद जो एक इंडिविजुअल है उसने मान लो आपको कोई लोन वोन दिया था खुद के कैपेसिटी में। अरे एचयूएफ अलग है, कर्ता अलग है ना। मान लो कर्ता ने लोन दिया था खुद के कैपेसिटी में, उसका इंटरेस्ट दे रहे हो कि एचयूएफ का कोई इंटरेस्ट दे रहे हो? सर अगर एचयूएफ का इंटरेस्ट दे रहे हो ना तो एचयूएफ तो पार्टनर है, तो सेक्शन फोर्टी बी लगेगा। पर कर्ता को उसके इंडिविजुअल कैपेसिटी पे इंटरेस्ट दे रहे हो ना, तो इस केस में उसको नहीं लगेगा क्या, फोर्टी बी का लिमिट नहीं लगेगा। तो ऐसा क्वेश्चन में दिया रहेगा कि फर्म ने कर्ता को 16% का इंटरेस्ट दिया पर उसको इंडिविजुअल कैपेसिटी पे दिया, रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे नहीं, तो उस केस में आपको फोर्टी बी नहीं लगेगा। और सर अगर आपने इंटरेस्ट सीधा एचयूएफ को दे दिया तो, तो फोर्टी बी लग जाएगा, क्योंकि तुम अपने पार्टनर को इंटरेस्ट दे रहे हो, फोर्टी बी अट्रैक्ट होता है। सर ये आपका पार्टनर्स इन रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी था, ये रेम्यूनरेशन के लिए भी है, ये इंटरेस्ट के लिए भी है, और आगे चल के आप एओपी बीओआई का जब फोर्टी बी ए पढ़ोगे तब भी वहां पे ये कंडीशन जो है अट्रैक्ट होता है। अब सर उसके बाद सुनना मेरी बात, फर्म के असेसमेंट में तीन स्पेशल केसेस होता है। अगर आपके फर्म का कॉन्स्टिट्यूशन बदल गया, या अगर आपके फर्म का सक्सेशन या डिसकंटिन्यूएशन। सर कॉन्स्टिट्यूशन बदलना मतलब क्या, अगर आपका कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐड हो गया या माइनस हो गया तो जो रिकॉन्स्टिट्यूटेड फर्म है ना उसका आप असेसमेंट करोगे। दूसरा सर अगर सक्सेशन हो गया, सक्सेशन मतलब फर्म का बिजनेस अब कोई और कर रहा है, तो सर आप प्रेडिसेसर का अलग Income Tax निकालोगे, सक्सेसर का अलग Income Tax निकालोगे। और अगर बिजनेस ही डिसकंटिन्यू हो गया तो आप ऐसे टैक्स निकालोगे जैसे बिजनेस डिसकंटिन्यू हुआ ही नहीं है, जो भी इनकम कमाया है उसमें तुमको टैक्स भरना पड़ेगा। सर ये नॉर्मल पार्टनर्स के असेसमेंट की बात हो गई, इतना ही आपके फर्म के असेसमेंट के बारे में लिखा हुआ है। क्या आपको मेरी आवाज आ रही है, क्या आपको मेरी बात सुनाई दे रही है, हाँ कि नहीं सर?
यस, आगे बढ़ते हैं सर अगले इंपॉर्टेंट प्रोविजन में जो आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करता है, और ये बेहद इंपॉर्टेंट है। सर कोऑपरेटिव सोसाइटी में ना थोड़ी यूनिक बातें आपको याद रखना पड़ेगा। कोऑपरेटिव सोसाइटी में बेसिकली अलग-अलग मेंबर्स होते हैं, वो मिल करके म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी बनाते हैं। सर इसमें क्या होगा, जब भी कोई मेंबर बनना चाहता है उसको एक एंट्रेंस फी देना पड़ता है। सर वो एंट्रेंस फी इन्होंने क्या बोला, पीजीबीपी के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। Sir this is against the principle of mutuality. Sir mutuality क्या बोलता है, अगर आप, मैं, निधि और दिशा, आप, मैं, मोनी और दिशा, मोनी दिशा पाटनी और मोनी रॉय, अपन चारों ने मिलकर के क्या बनाया, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाया। तो सर हम चारों मेंबर हैं। हाँ उमंग, बड़ा मजा आएगा ना। सर मैंने क्या कहा, हम चारों मेंबर हैं। अब सर हम चारों मेंबर हैं ना, तो हम मेंबर हैं और कोऑपरेटिव सोसाइटी, law कहता है ये दोनों म्यूचुअल, म्यूचुअल कंसर्न है, मेंबर से कोऑपरेटिव सोसाइटी कभी पैसा कमा नहीं सकती, ऐसा बात लिखता है। पर फिर दूसरी तरफ ये लिखता है कि पर जब शुरू में जब तुम एंट्रेंस फी देते हो ना, वो पीजीबीपी में टैक्सेबल हो जाएगा। शुरू में जब तुम एंट्रेंस फी देते हो तो वो पीजीबीपी में टैक्सेबल हो जाएगा। मेरी बात समझे क्या? मेरी बात समझे क्या? हाँ सर। उसके बाद दूसरा मैंने कहा, आप अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी का सेपरेट असेसमेंट करोगे, और उसके बाद एक बात याद रखना, कोई भी ट्रांसफर फी अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी को मिल रहा है वो टैक्सेबल नहीं होगा। Transfer fee will not be taxable. अब सर आगे उसके बाद ध्यान से सुनो, सर कोऑपरेटिव सोसाइटी का क्वेश्चन आपने सॉल्व किया था, सबसे बड़ा आपके लिए बाकी सारे प्रोविजन अप्लाई होंगे, पर एटीपी का डिडक्शन आपके लिए एक यूनिक अमाउंट, यूनिक प्रोविजन था, ध्यान से सुनना। सर आपको क्या-क्या डिडक्शन मिलेगा अपने ग्रॉस टोटल इनकम से, सारा इनकम हटा देंगे। सर अगर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है जो बैंकिंग बिजनेस में एंगेज्ड है, कॉटेज इंडस्ट्री, मार्केटिंग में, अगर एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट, लाइव स्टॉक्स वगैरह खरीदता है अपने मेंबर के लिए, या फिर sir processing without aid of power, बिना इलेक्ट्रिसिटी के क्या करते हैं, कोई प्रोसेसिंग करता है, collective disposal of labour, labour जाकर के प्रोवाइड करता है लेबर सर्विस, या फिशिंग या एलाइड एक्टिविटीज करता है, तो इन सब केसेस में क्या होगा सर, इन सब केसेस में आपका पूरा का पूरा इनकम माइनस हो जाएगा जो इनसे आ रहा है, पूरा पीजीबीपी अमाउंट आपको डिडक्शन मिल जाएगा। मतलब हम कोऑपरेटिव सोसाइटी को प्रमोट कर रहे हैं, भाई तुम बैंकिंग बिजनेस करो, तुम कॉटेज इंडस्ट्री करो, तुम क्या करो, मार्केटिंग काम करो, जो भी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस बनाए तुम उसको बेचो। सर ऐसे अलग-अलग बहुत सारे आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी है, मार्केटिंग के लिए एनएफईडी है सर, आपके कॉटेज के लिए केवीआईसी है सर। कोऑपरेटिव सोसाइटी आपको पता है ना, रिनाउंड कोऑपरेटिव सोसाइटी इसमें कौन-कौन से आते हैं मेरे को बताओ सर, मेरे को बताओ सर। आपका अमूल हो गया, अमूल आपका सबसे बड़ा रिनाउंड कोऑपरेटिव सोसाइटी है, तो हमने बोला करना बिंदास, कोई टेंशन ही नहीं है। अब सर दूसरा, अगर आपकी कोई और कोऑपरेटिव सोसाइटी है, primary cooperative society which is engaged in supplying milk, oil seed, fruits and vegetable grown by members to members का जो प्रोडक्शन है उसको वो जाके देता है फेडरल कोऑपरेटिव सोसाइटी को, गवर्नमेंट को, लोकल अथॉरिटीज को या गवर्नमेंट कंपनीज को, तो उन केसेस में भी आपका पूरा इनकम एग्जेम्प्ट हो जाता है। तीसरा sir, activities from other than above two, जो भी ऊपर है उसके अलावा कोई एक्टिविटी करते हो, ये आपको दिखेगा आपके क्वेश्चन में कि भैया कोई इंटरेस्ट इनकम कमा लिया किसी सिक्योरिटीज से, ये सारे जो इनकम होते हैं ना उसमें आपको अगर आपका कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो एक लाख मिलेगा, नहीं तो आपको पचास हजार मिलेगा। इस पे क्वेश्चन है और ये डिडक्शन भी है।
ये वाला आप भूल जाओगे। देखो बाकी केसेस में तो आपका पूरा का पूरा पीजीबीपी हटा देंगे, पर यहाँ पे हमने आपका एक लाख और पचास हजार रुपया हटाया है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई राजा? क्या आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ सर। उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनना, इंटरेस्ट और dividend from investment with any other cooperative society. आपने किसी और कोऑपरेटिव सोसाइटी में इन्वेस्ट किया, उसमें आपको इंटरेस्ट या डिविडेंड मिला, पूरा एग्जेम्प्ट। आपने अपने गोडाउन्स को let out किया, वेयर हाउसेस को let out किया, उससे इनकम पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। और दोस्तों लास्ट पॉइंट, आपका इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज और इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अगर आपकी कोई हाउस प्रॉपर्टी, ये पॉइंट देख लो राजा, क्या कहा मैंने सर, इसमें देव ने इसको क्लैरिफाई किया था, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना सर। अगर आपको इंटरेस्ट फ्रॉम सिक्योरिटीज मिला, किसी सिक्योरिटीज से इंटरेस्ट, या आपको हाउस प्रॉपर्टी का इनकम मिला, तो ये पूरा माइनस हो जाएगा अगर आपका ग्रॉस टोटल इनकम जो है ना बीस हजार से कम है। क्या शर्त है? ग्रॉस टोटल इनकम बीस हजार से कम है, वरना पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। सर याद करो एक क्वेश्चन में ऑल्टरनेट ऑप्शन था, ऑल्टरनेट में income interest on house property क्यों, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी क्यों टैक्स कर दिया? क्योंकि सर अगर ग्रॉस टोटल इनकम बीस हजार से कम है तभी ये माइनस होगा, वरना आपको ये टैक्सेबल हो जाएगा। समझे सर? सर कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए स्लैब याद है, दस हजार दस परसेंट, बीस हजार बीस परसेंट, तीस हजार तीस परसेंट, सॉरी दस हजार दस परसेंट, बीस हजार बीस परसेंट, उसके ऊपर के लिए तीस परसेंट लग जाएगा आपको। क्या आपको Income Tax लग जाएगा। अरे समझा, समझला का है। पर सर याद रखना ये जो सेक्शन एटीपी है ना, it is not applicable to cooperative banks. Cooperative banks को नहीं लगेगा, पर sir primary agricultural credit society या primary cooperative agricultural and RDB rural development bank, ये दोनों लोगों को लगेगा, पर उसके अलावा कोऑपरेटिव बैंक्स को नहीं लगेगा। किसको लगेगा sir? Primary agricultural cooperative society और दूसरे क्रेडिट सोसाइटी और दूसरा primary cooperative agricultural and rural development bank. जैसे नाबार्ड होता है ना, वैसे ही क्या हो गया सर, यहाँ पे नाबार्ड की जगह क्या हो गया, यहाँ पे आपका primary cooperative agricultural and rural development bank. समझे सर? समझे? अब सर उसके बाद मैंने ये कहा कि आपके पास ना दो ऑप्शन है, वन वन फाइव बी ए डी और वन वन फाइव बी ए ई में जाने के लिए। वो मैंने बहुत डिटेल में नहीं डाला है, आप समझो one one five B A D is similar to one one five B A A और B A E is similar to one one five B A B. Sir आपको पता है वन वन फाइव बी ए ई पहले नहीं था, पे बिफोर एनीवन एल्स, वो किसी पहले नहीं था, पर इन्होंने बोला कोऑपरेटिव सोसाइटी ने कि मेरे को क्यों नहीं तुम मैन्युफैक्चरिंग का बेनिफिट दे रहे हो पंद्रह परसेंट का। बोले हाँ चल ना रो मत ले, एक और सेक्शन तुम्हारे वजह से फालतू Income Final वालों को पढ़ना पड़ेगा, पर कोई नहीं, ये ले आपका वन वन फाइव बी ए ई भी इंट्रोड्यूस हो गया। कि आपको मेरी बात समझ में आई राजा? उसके बाद मैंने क्या कहा, any cooperative society which opts for concessional rates of taxes cannot claim deduction under ATP. Moreover, section eighty M, 80M deduction is also not allowed. Sir आपका 80M का डिडक्शन भी आपको नहीं लगेगा। सर आप मेरी बात समझ रहे हो, एक फर्क है कि आपको एटीपी आपके हाथ से चला जाएगा, मतलब जितना एग्जेम्प्ट हो रहा है ना वो पूरा हाथ से चला जाएगा, बट आपको एटीएम भी नहीं मिलेगा, मतलब आपका भारी नुकसान हो जाएगा सर। उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनना, माना कि डॉक्ट्रिन ऑफ म्यूचुअलिटी जो है उसके वजह से आपको ट्रांसफर फी पे टैक्स नहीं लगेगा। ट्रांसफर फी क्या, फी क्या है सर? अगर मैंने कोऑपरेटिव सोसाइटी में अपना शेयर जो है वो मैंने आपको बेचा और आपने कोई ट्रांसफर फी दिया तो उस पर कोऑपरेटिव सोसाइटी को टैक्स नहीं लगेगा। आपको मेरी बात समझ में आई?
जी सर, बस ये क्या हो गया, ये आपका पूरा का पूरा कोऑपरेटिव सोसाइटी का हो गया। आपको समझ आया राजा? अब सर आगे बढ़ते हैं, हम लोग क्या करने वाले हैं, डिफॉल्ट टैक्स रिजीम जो 115 बीएसी में इंडिविजुअल के लिए, यानी कि आपके लिए और मेरे लिए रेलेवेंट है, ये ध्यान से सुनना मेरी बात, ये आपके लिए प्रैक्टिकली सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात सर, 115 बीएसी में ना आप अब ऑप्ट इन नहीं करते, बाय डिफॉल्ट आप 115 बीएसी में आ गए हो। पहले आप 115 बीएसी में ऑप्ट करते थे, अब आप बाय डिफॉल्ट आ गए हो। सर अगर आप 115 बीएसी में डिफॉल्ट हो तो स्लैब क्या है, 0 से 3 लाख आपको निल टैक्स लगेगा, उसके बाद टैक्स रेट 5, 10, 15, 20, उसके बाद 25 गायब करके इन्होंने 30 कर दिया और 3-3 लाख से बढ़ जाएगा। सर 15 लाख के ऊपर 30% हो जाएगा। एक आपको चीज यहाँ पे सिखा देता हूं, अगर आप 15 लाख रुपए पे टैक्स निकालोगे तो 15 लाख रुपए पे फ्लैट टैक्स आता है 1.5 लाख रुपए का, 1.5 लाख रुपए का, और एवरेज टैक्स रेट क्या आता है, 10% का एवरेज टैक्स रेट आता है। मतलब अगर आप 15 लाख रुपए कमाते हो तो 115 बीएसी के अंदर आपको कितना मिलेगा, 1.5 लाख रुपए मिलेगा। सर आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ सर। उसके बाद दोस्तों जैसे कि ओल्ड टैक्स रिजीम में आपको पता है 10 लाख रुपए में कितना आता है, 1,12,500, वैसे 15 लाख में कितना आता है, 1.5 लाख रुपए आते हैं। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत सारे एग्जेम्पशन जो है ये न्यू स्कीम में नहीं मिलेंगे डिफॉल्ट टैक्स रिजीम में। दोस्तों ये बहुत सारे सैलरीड एम्प्लॉइज के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला आपको लीव ट्रैवल कंसेशन जो मिलता है सेक्शन 10(5 वाला वो नहीं मिलेगा, चाहे तुम एक्चुअल एक्सपेंडिचर ही क्यों ना सबमिट कर दो। हाउस रेंट अलाउंस नहीं मिलेगा, सबसे बड़ा खर्चा जो आप क्लेम करते थे। आपको आपके माइनर चाइल्ड का एग्जेम्पशन, हाँ ये तो तू मत ही दे भाई, ये तो तू नॉर्मल में मत दे, वो जो 1500 रुपए चिल्लर भर का देते हैं ना सेक्शन 1032 में, वो भी नहीं मिलेगा। Sir tax holiday under section ten double A SEZ का बेनिफिट नहीं मिलेगा। सर अगर आपने सेक्शन 16 में कोई प्रोफेशनल टैक्स, अ, है या कोई एंटरटेनमेंट अलाउंस है वो भी माइनस नहीं होगा। उसके बाद सर 24B में अगर कोई सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है उसका इंटरेस्ट भर रहे हो, एक रुपए का भी इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा। बहुत बड़ी बात है। अगर कोई इंडिविजुअल 115 बीएसी में रहने का ऑप्ट इन कर, रहने का सोच रहा है ना, उसको यह याद रखना पड़ेगा जो उसका घर है उस पर जो इंटरेस्ट है वो माइनस नहीं होने वाला। एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। चलो सर उसके आगे का सेम है जो पहले भी पढ़े, एडिशनल डेप्रिसिएशन 33 एबी 33 अब्बा, उसके बाद 35 2, 2 A, 3, 2 A A, 2 A B. Sir 2 A B क्यों मैं क्यों माइनस कर रखा है? क्योंकि सर 2 ए बी का जो 35 2 ए बी है ना, वो वैसे भी याद करो फॉर वो कंपनीज होते हैं which is engaged in biotechnology वगैरह, तो वैसे भी 2 ए बी जो है कंपनी को मिलता है, इंडिविजुअल को नहीं मिलता है, और 115 बी ए सी सिर्फ इंडिविजुअल के लिए है। उसके बाद सर अगर आप चैप्टर 6 ए के डिडक्शंस भी नहीं मिलेंगे, पर आपको 80 C C D, sir 80 C C H, sir आपका एनपीएस वाला हो गया और आपका अग्निवीर वाला हो गया और 80 जे जे ए ए जो एडिशनल एम्प्लॉय वाले हो गए वो सारे मिल जाएंगे आपको। 35 एडी नहीं मिलेगा, 35 सीसीसी नहीं मिलेगा और 35 सीसीडी तो वैसे भी नहीं मिलता क्योंकि ये कंपनी के लिए है, जो स्किल डेवलपमेंट वाला है वो सिर्फ कंपनी के लिए है, तो वैसे भी तुमको नहीं मिलता। तो सर ये सारे डिडक्शंस आपको डिसअलाउ हो जाएंगे अगर आप 115 बीएसी के लिए ऑप्ट कर लेते हो। Sir set off carry forward की क्या बात करें, सर इन सबसे रिलेटेड जो भी लॉस आया है।
या इनसे रिलेटेड जो एडिशनल डेप्रिसिएशन से रिलेटेड अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है वो सारा लैप्स हो जाएगा, उसको आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। और सबसे बड़ी बात, हाउस प्रॉपर्टी का जो ला-, अ, हेड में जो लॉस है वो पूरा का पूरा लॉस हो जा-, हो जाएगा। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, हाउस प्रॉपर्टी का लॉस को आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाओगे। सर अगर आपने ऑप्ट आउट किया तो आप बिल्कुल ऑप्ट आउट कर सकते हो, लेकिन आपको ड्यू डेट ऑफ रिटर्न के पहले ऑप्ट आउट करना पड़ेगा कि मैं ऑप्ट आउट करना चाहता हूं। सर एक बार आप ऑप्ट आउट कर लो ना तो सिर्फ एक बार वापस ऑप्ट इन कर सकते हो, उसके बाद आप दोबारा ऑप्ट आउट नहीं कर सकते। और सर AMT आपको नहीं लगेगा अगर आप 115 बीएसी के लिए ऑप्ट कर लेते हो। आपको मेरी बात समझ में आई सर? उसके बाद एचयूएफ की बात करते हैं राजा। एचयूएफ में कोई खास बड़ी बात नहीं है, आप सिर्फ बेसिक चीज ये समझ लो कि एचयूएफ में ना दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं को पार्टनर्स, एक होते हैं मेंबर्स। को पार्टनर्स मतलब क्या? को पार्टनर्स मतलब वो लोग जिनका जो लीगल हायर में आते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, who are within the 4 degrees of relationship with the कर्ता। 4 डिग्रीज मतलब जो ऊपर का जनरे-, जो नीचे के 4 जनरेशन तक के, वो लोग को पार्टनर बनते हैं। मतलब सर मेरा बेटा बेटी ये लोग को पार्टनर बनेंगे, पर जो बेटे का, बेटे की जो वाइफ है और जो बेटी का जो हस्बैंड है वो दोनों मेंबर बन जाएंगे, पर वो को पार्टनर नहीं बनेंगे। सर जो ब्लड रिलेशन होता है ना वही लोग जनरली क्या बनते हैं, को पार्टनर बनते हैं। अब सर अगर एक को पार्टनर और मेंबर में फर्क क्या है, को पार्टनर जो है ना वो पार्टीशन क्लेम कर सकता है, पर मेंबर पार्टीशन कभी भी क्लेम नहीं कर सकता। क्या सर एक मेल मेंबर से को पार्टनर हो सकता है? हाँ सर, एक मेल मेंबर से आपका एचयूएफ बिल्कुल वैलिड हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनफैक्ट एक फीमेल को पार्टनर से भी आपका एचयूएफ वैलिड हो जाएगा, ऐसा बतेरे कोर्ट ने ये जजमेंट दिया है। सर आपको मेरी बात समझ में आई क्या? जी हाँ सर। उसके बाद मेरे को बताओ पार्टीशन ऑफ एचयूएफ हो सकता है? सर पार्टीशन दो तरह का होता है, टोटल और पार्शियल पार्टीशन। पार्शियल पार्टीशन को Income Tax कोई इज्जत नहीं देता है, मानता ही नहीं है कि कोई पार्टीशन हुआ है। तो जो पार्टीशन होता है ना, तो मान लो पार्टीशन में आपने एक असेट किसी, किसी को पार्टनर को दे भी दिया, फिर भी वो असेट की इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल होगी, क्योंकि Income Tax उसको नहीं मानता है। पर अगर आपका टोटल पार्टीशन हो रहा है ना तो उसको Income Tax मानेगा। अब दोस्तों पार्टीशन के केस में याद रखना, every member is jointly and severally liable for the tax which is payable by the HUF. Sir उसके बाद ना जब आप क्या निकालोगे, एचयूएफ का Income Tax निकालोगे, तो ध्यान रखना सर एचयूएफ जो है अगर अपने मेंबर को कोई भी चीज इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में देता है तो क्लबिंग होगा तो वो तो सही है, पर गिफ्ट का प्रोविजन नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि gift to related relatives is exempt और एचयूएफ के सारे मेंबर्स उनके रिलेटिव होते हैं। तो सर क्लबिंग का ध्यान रखना और गिफ्ट के टैक्सेशन का याद रखना। सर सेक्शन 10(2 कहता है कि मेंबर को एचयूएफ से कुछ भी मिल रहा है ना फैमिली इनकम का, वो मेंबर के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाता है। सर उसके बाद मेरी बात ध्यान से सुनना, ये इंपॉर्टेंट है कि अगर कर्ता को कोई रेम्यूनरेशन मिला तो वो अलाउबल होगा only if it is in the agreement. Agreement में लिखा है कि कर्ता को रेम्यूनरेशन देंगे, जैसे पार्टनर को मिलता है, अग्रीमेंट में लिखा होगा तो ही उसको क्या मिलेगा, उसको माइनस करके मिलेगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? हाँ जी सर। उसके बाद एक बात ध्यान से सुनना सर, एक केस हुआ था उसमें यह सवाल पूछा गया था, एचयूएफ ने इंटरेस्ट फ्री लोन दिया अपने मेंबर को to start a business of their own, is such business income taxable in whose hand? Sir HUF ने अपने मेंबर को थोड़ा सा लोन दिया 10 लाख रुपए का, उसने यूज करके 10 लाख रुपए का बिजनेस किया और बिजनेस में पैसा कमा रहे कितना, 5 लाख रुपए का। सर क्या ये 5 लाख रुपए एचयूएफ में क्लब कर दोगे?
सर सुनो, एक बिजनेस रन करने के लिए ना पैसा एक बहुत छोटी चीज होती है, बाकी आपका स्किल्स, आपका बिजनेस माइंड, ये सारी चीजें लगती है। तो ये जो पैसा आया है ना, ये इंडिविजुअल के हाथ में टैक्सेबल होगा, ना कि एचयूएफ के हाथ में। सर ये बहुत बड़ा क्वेश्चन बना था सीआईटी वर्सेस चंदन चरणदास। मैं देख लेता हूं एक ऐसे है कि मेरे से गलती से ऐड हो गया सर, पर चरणदास खन्ना एंड सन, पर सर इंटेंशनल नहीं है, गलती से ही ऐड हुआ होगा राजा, पर होगा, ठीक है, वो वो कॉपी पेस्ट है, तो चरणदास जो है एक, ठीक है, मेरी बात सुनो सर। उसके बाद एचयूएफ का टैक्स रेट क्या होता है? टैक्स रेट एचयूएफ का वही होता है जो इंडिविजुअल को होता है, जो हमने चैप्टर वन में डिस्कस कर लिया है। अब सर उसके बाद हम लोग सेकंड लास्ट कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, एओपी बीओआई के हाथ में क्या होगा, और फिर हम लोग कुछ स्पेशल टैक्स रेट करके चैप्टर को खत्म कर देंगे। सर मेरी बात सुनना ध्यान से, एओपी बीओआई के केस में क्या होता है, असेसमेंट की बात अगर करूं तो मेरी बात सुनो। सबसे पहले तो एओपी पीओआई के केस में बोल दूं सर, सेक्शन नंबर फोर्टी बी ए कहता है कि अगर एक एओपी बीओआई को अगर वो अपने अपने मेंबर्स को कुछ भी पे करता है तो मेरी बात ध्यान से सुनना, it is not allowed as deduction in the hands of the AOP BOI. ये बहुत बड़ी बात बोली, मतलब हम बोल रहे हैं एओपी बीओआई के हाथ में ये एमएमआर पे टैक्स मार दो। अब सर सबसे इंपॉर्टेंट है कि एओपी बीओआई के हाथ में टैक्स कैसे लगेगा, सर टैक्सेशन का रेट क्या होगा, सबसे पहले समझो दो पार्ट में डिवाइड करोगे। एक जहां आपको अपने मेंबर्स का शेयर ही नहीं पता, इट इज अननोन, अगर शेयर नहीं पता ना तो तू एमएमआर पे मार दे, या फिर अगर तेरी कोई ऐसी मेंबर है, तेरा कोई ऐसा मेंबर है जो एक फॉरेन Company और मान लो उसको एमएमआर से भी ज्यादा टैक्स रेट लगता है, तो तो तू वो हायर टैक्स रेट पे पूरे एओपी के इनकम को टैक्स लगा दे। सर मैंने क्या कहा, पूरे इनकम को या तो एमएमआर पे टैक्स मारो, पर अगर आपका कोई भी मेंबर है, मेंबर का शेयर नहीं पता, पर मेंबर कौन है ये तो पता है ना, अगर कोई भी मेंबर ऐसा है जिसका एमएमआर से भी ज्यादा टैक्स लगता है तो तुम एओपी के पूरे इनकम पे हायर टैक्स रेट लगा दो। ये तब हो गया जब आपको इंडिविजुअल का शेयर नहीं पता। पर अब सर आपको इंडिविजुअल का शेयर पता है, आपको मेंबर का शेयर नोन है, पर सर उसमें से कोई भी मेंबर जो है ना, उसका एक भी मेंबर उसका बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा उसका टोटल इनकम है, और जब यहां पे आप टोटल इनकम देखोगे ना तो एओपी बीओआई का शेयर नहीं, उसके अलावा वो जो कमा रहा है वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा है। तो फिर मेरी बात सुनना, तो फिर हम वापस से क्या करेंगे, टोटल इनकम पे एमएमआर मार देंगे। पर सर मान लो हमको पता चला एक फॉरेन Company है जिसका शेयर फोर्टी परसेंट है, तो अब क्योंकि हमको सबका शेयर नोन है तो हमको पता चला एक फॉरेन Company है जो तो एमएमआर से भी हायर रेट पे टैक्स भर रही है, तो फिर सुनो इस ए, इस एओपी के टोटल इनकम में उसका जितना शेयर है ना उस पे हायर रेट पे टैक्स मारो और बाकी के इनकम पे एमएमआर पे टैक्स मार दो। क्यों एमएमआर सर? क्योंकि सारे लोग जो है ना वो आपके सारे लोग में से कोई भी इंसान अगर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट के ऊपर है तो पूरे टोटल इनकम पे एमएमआर लग जाएगा। सर ये किसके हाथ में, एओपी के हाथ में बात हो रही है। मैं एक बार फिर से बता रहा हूं तीसरा पॉइंट, और फिर मैं फिर से पूरा समराइज करूंगा। तीसरा पॉइंट क्या है, अगर शेयर नोन है और सारे के सारे गरीब है, मतलब किसी का भी टोटल इनकम इस शेयर के अलावा जो भी टोटल इनकम है किसी का भी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा नहीं है, सबका कम है, सब गरीब है, तो हमने क्या कहा फिर सर एओपी बीओआई के हाथ में ना आप कैसे टैक्स मारोगे, या तो आप वन वन फाइव बीएसी के लिए ऑप्ट कर लो या रेगुलर टैक्स रिजीम के हिसाब से पे कर दो, स्लैब के हिसाब से, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो सर तीन केस इधर देखो, दो पार्ट में डिवाइड करो, एक तो जहाँ शेयर पता नहीं है, जहाँ शेयर पता है। अगर शेयर पता नहीं है तो भैया एमएमआर पे मारो। एक भी अगर फॉरेन Company है जो ज्यादा टैक्स रेट पे कर रही है तो उस हायर टैक्स रेट पे टोटल इनकम को टैक्स कर दो। पर सर अगर यहाँ पे मैं बात करूँ दूसरे केस में जहाँ पे शेयर नोन है तो सर ये टोटल इनकम है, सर शेयर नोन है ना तो आप टोटल इनकम में कितना मारो, एमएमआर मारो। पर अगर आपको लगता है फॉरेन Company का इतना सा शेयर है तो फॉरेन Company के शेयर पे हायर टैक्स रेट मार दो और बाकी पे क्या मार दो, एमएमआर मार दो। क्यों आपको, क्योंकि शेयर नोन है। पर सर अगर, और तब कब, जब आपका किसी भी मेंबर का इनकम जो है टोटल इनकम वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा है, और यहाँ पे टोटल इनकम आप क्या इंक्लूड नहीं करोगे, टोटल इनकम में आप इस एओपी बीओआई का शेयर नहीं देखोगे। पर सर तीसरा केस जहाँ पे किसी भी मेंबर का बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा नहीं है तो आप नॉर्मल स्लैब के हिसाब से या 115 बीएसी के हिसाब से टैक्स लगा देना। पर दोस्तों एक बार आपने अगर टैक्स लगा दिया तो मेंबर के हाथ में क्या होगा सर, अगर एओपी बीओआई ने एमएमआर पे या उससे भी हायर रेट पे पे कर दिया तो, तो एग्जेम्प्ट होगा, तो, तो एग्जेम्प्ट होगा। पर दोस्तों अगर एओपी बीओआई ने रेगुलर रेट्स पे भरा है तो यहाँ इंपॉर्टेंट है, अगर रेगुलर रेट्स पे भरा है ना तो आपके हाथ में इंक्लूड होगा और आपको एक रिबेट मिलेगा अंडर सेक्शन 110। सर रिबेट मतलब क्या, आपके हाथ में इंक्लूड होगा, आपका स्लैब बढ़ेगा, आपका टैक्स रेट बढ़ेगा। फिर टैक्स रेट बढ़ने के बाद एवरेज टैक्स रेट निकालना और उतना माइनस कर देना। रुक जाओ, इलस्ट्रेशन से समझाता हूं तभी समझेगा। पर यह कब होगा, जब सामने वाला रेगुलर रेट पे भर रहा है। सर धीरे से समझाऊँगा, रुक जाओ। और तीसरा, सामने वाले ने टैक्स भरा ही नहीं ना, आप टोटल इनकम पे ऐड करो और रेगुलर रेट्स पे टैक्स करो, कोई आपको रिबेट नहीं मिलेगा। सर हम डिस्कस करते हैं सेकंड वाला पॉइंट, मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं आपको थोड़ा सा चार्ट में समझाता हूं। सर पहला केस और दूसरा केस, अगर आपको आपको शेयर नोन नहीं है और अगर शेयर नोन है, सर अगर शेयर नोन नहीं है तो एमएमआर हो गया या हायर रेट हो गया, तो यहाँ पे तो कोई बात ही नहीं है, मेंबर के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगा। पर सर दूसरा केस हो गया नोन है, पर अगर किसी का भी total income basic exemption limit से ज्यादा है तो, तो एमएमआर पे लग जाएगा, तो यहाँ पे भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा, कोई बात ही नहीं है। पर सर बात कब है, जब शेयर नोन है और किसी का भी total income basic exemption limit से ज्यादा नहीं है। मतलब सर सारे लोग मान के चलो कि 3 लाख रुपए, अगर आप, अ, 115 बीएससी वाला देखोगे तो 3 लाख रुपए, या फिर नॉर्मल टैक्स रिजीम देखोगे तो 2.5 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट होता है। सर अब आप, आप मान लो आप एक एओपी बीओआई के मेंबर हो और आपकी इनकम कितनी है, आपकी इनकम मान लो 2 लाख रुपए है, इस शेयर को छोड़ के, एओपी बीओआई के शेयर को छोड़ के 2 लाख रुपए, कितना है राजा, 2 लाख रुपए। अब एक बात बताओ सर, 2 लाख रुपए पे आप पे टैक्स लगता है क्या? नहीं, 2 लाख रुपए पे आप पे टैक्स नहीं लगते। पर आप समझो कि आपको एओपी बीओआई से मतलब अगर मान लो 8 लाख रुपए का क्या आ रहा है, 8 लाख रुपए का शेयर आ रहा है, और उस शेयर पे उन्होंने एमएमआर पे टैक्स नहीं भरा है भाई, उन्होंने रेगुलर रेट पे टैक्स भरा है। तो हम अब तेरे पे भी बर्डन बढ़ाएँगे, कैसे सुनना, हम तेरा टोटल इनकम अब क्या करेंगे, 2 लाख प्लस 8 लाख कितना हो जाएगा, 10 लाख।
दस लाख पे तू नॉर्मल टैक्स रिजीम में मान ले पुराना वाला, उस पे टैक्स कितना आएगा? एक लाख बारह हजार पांच सौ। तो तेरा टैक्स रेट कितना हो गया? तेरा टैक्स रेट हो गया eleven point two five percent. पर सर इस आठ लाख पे तो टैक्स नहीं लगना चाहिए ना, क्यों? क्योंकि तूने भाई, तूने, अ, क्योंकि एओपी बीओआई ने तो भर दिया है ना टैक्स, इस आठ लाख पे तो एओपी बीओआई ने रेगुलर रेट पे टैक्स भर दिया है। तो बोले अच्छा अच्छा नहीं लगना चाहिए क्या, एक काम करो इस आठ लाख का eleven point two five percent, eleven point two five percent minus कर दो एक लाख बारह हजार पांच सौ में से, तो एक लाख बारह हजार पांच सौ में से आप आठ लाख का इलेवन पॉइंट टू फाइव कितना आएगा सर? आठ लाख का इलेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट आएगा नब्बे हजार रुपए माइनस कर देना। तो नब्बे हजार माइनस करने के बाद आप कितना दे रहे हो सर? दो बाईस हजार पांच सौ। मैं वैसे मैथ्स कैलकुलेटर के बिना कर लेता ये, पर मेरा दिमाग नहीं चल रहा था अभी। सर बाईस हजार पांच सौ, तो एक तरफ तुम दो लाख पे कोई भी टैक्स नहीं दे रहे थे, अभी उसी दो लाख पे तुम बाईस हजार पांच सौ दे रहे हो, क्यों? क्योंकि हमने रिश्ता वही रखा, बस सोच नया कर दिया, रिश्ता वही सोच नहीं। हमने तुम्हारा आठ लाख जोड़ के तुमको स्लैब रेट बढ़ा दिया, स्लैब रेट बढ़ाया तो तुमको टैक्स लगा, उस टैक्स में से आठ लाख के हिसाब से एवरेज रेट माइनस कर दिया मैथ से सर, तो आपको ये रिबेट मिल गया। ये जो नब्बे हजार का रिबेट मिला ना, this rebate is rebate under section hundred ten. तो ये रिबेट माइनस करोगे इस पे आपको क्वेश्चन आएगा सर, मैंने एग्जांपल भी दे रखा है, उसके हिसाब से आप सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, इधर एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, इधर देखो सर, एक, अ, पप्पा थे, एक जने के पप्पा थे, पप्पा गए हो, पप्पा गए हो, बहुत बूढ़े हो गए थे, नब्बे साल हो गए थे, और करने की जरूरत नहीं है, नब्बे साल के हो गए थे। अब सर उनके तीन लड़के थे, तीन लड़कों को क्या मिला? एक जमीन मिला, लैंड मिला, ठीक है, एक जमीन मिला। उस जमीन को क्या कर लिया गया, सरकार ने कंपलसरीली अक्वायर कर लिया। अब जब कंपलसरीली अक्वायर कर लिया तो जमीन की कॉस्ट थी सर मान लो इनके हाथ में दस लाख रुपए, क्यों? पापा ने दस लाख में खरीदा था, पर इन्होंने बेचा ना तो इनको कंपलसरी एक्विजिशन पे पचास लाख मिला। अब सर पचास लाख रुपए मिला, दस लाख की जमीन थी, तीनों का बराबर का हक था। तो असेसिंग ऑफिसर बोल रहे हैं ओए इसको इंडिविजुअल हाथ में असेस नहीं करेंगे, इसको तीनों को एओपी समझ करके एक साथ एओपी के हाथ में असेस कर देंगे। सर एओपी के हाथ में तो एमएमआर पे मर जाती है, एमएमआर पे टैक्स मर जाती है। तो हमने बोला भैया बकवास मत कर, इनके बीच में कोई संगठन नहीं बना है, कोई एओपी नहीं है, जबरदस्ती का एओपी में असेसमेंट करने की जरूरत नहीं है। Where the land is inherited by three brothers and compulsorily acquired by government, जहां पे resultant CG has assessed the status of AOP और इंडिविजुअल स्टेटस, क्या करोगे sir? Answer, it is taxable in individual hand, no reason to be assessed as an AOP. ये तो तुमको लगता नहीं है यार, ये सब प्रोविजन तो हमारे ब-, हमको यूं ही समझ आ जाता है, इन लोगों को इतनी लड़ाई क्यों करनी पड़ती है? सर ये लोग ना ट्राई करते हैं कि जीत जाएंगे तो थोड़ा पैसा कमा लेंगे, हार जाएंगे तो वैसे ही पैसा नहीं कमा रहे, कोई बात नहीं, ठीक है सर। उसके बाद मेरी बात सुनना, एक असेसी क्लब था जो क्या था, जिम वगैरह का सर्विस प्रोवाइड करता था, क्लब था, एओपी था। उसने अपने मेंबर से क्या लिया, मेंबर से इंटरेस्ट कमाता था सर, मेंबर से पैसा लेता था, उसको एफडी करवाता था, एफडी से इंटरेस्ट कमाता था। मेरे को बताओ क्या वो इंटरेस्ट इनकम उसके हाथ में टैक्सेबल होगा? हाँ जी सर, वो इंटरेस्ट इनकम उसके हाथ में टैक्सेबल होगा। सर मेंबर्स जो जिम में पैसा डिपॉजिट करते हैं उसको एफडी करा के इंटरेस्ट इनकम कमाना, वो इंटरेस्ट इनकम तो बैंक से कमा रहा है ना कि मेंबर से।
तो तू ये नहीं बोल सकता कि अपने ही मेंबर से कोई पैसा कैसे कमा सकता है, प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअलिटी नहीं लगा सकता तू, उस पर तेरे को टैक्स भरना पड़ेगा। सुनो, एक जिम खोला एक क्लब ने, एक क्लब है, क्लब में मेंबर्स से डिपॉजिट लेते थे दस दस हजार रुपए का। सर मेंबर्स जो है वो क्लब के ही मेंबर्स हैं, उन्होंने ही पैसा देके क्लब बनाया, पर ये दस हजार रुपए को आप एफडी करा के इंटरेस्ट कमाते थे, ये आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, ये एग्जेम्प्ट नहीं होने वाला। लास्ट में सर कुछ स्पेशल रेट्स है, नॉट दैट इंपॉर्टेंट, मैं आपको बता देता हूं, याद कर लो। 115B आपका कोई लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस अगर है तो उससे आने वाला प्रॉफिट जो है वो 12.5% पे टैक्सेबल होगा और इस पे MAT नहीं लगेगा। क्यों? अरे 15% से कम तो टैक्स रेट है, तो 12.5% पे टैक्सेबल होगा लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस का प्रॉफिट। दूसरा सर मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आप एक रेसिडेंट इंडिविजुअल हो जो एम्प्लॉय हो किसी ऐसे Company के जो स्पेसिफाइड इंडस्ट्री में काम करते हैं, तो सर स्पेसिफाइड इंडस्ट्री में काम मतलब क्या? स्पेसिफाइड इंडस्ट्री मतलब आप आगे चल के देखोगे IT इंडस्ट्री वगैरह में काम करते हो आप, तो वहां पे अगर आपको कोई ईसॉप्स वगैरह पे डिविडेंड मिला या ईसॉप्स वगैरह को बेच के लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ तो सब पे 10% का टैक्स लगेगा। सब पे क्या लगेगा? 10% का टैक्स लगेगा। सर बहुत ज्यादा इसमें डेप्थ में नहीं घुस रहा, बिल्कुल जा-, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट सर, हम चाहते हैं तुम इंडिया में बहुत सारे पेटेंट डेवलप करो, तो आप अगर इंडिया में कुछ डेवलप करवाया, डेवलप किया एक, एक चीज और उसको रजिस्टर करवाया, अपने नाम पे पेटेंट करवाया और उस पे आपने किसी को दिया पेटेंट यूज करने और उससे रॉयल्टी कमा रहे हो, हम बोल रहे हैं very good, I am proud of you, made in India, royalty पे कितना लेंगे हम आपसे? सिर्फ 10% लेंगे। हम चाहते हैं आप अपना बनाया हुआ चीज दूसरों के साथ शेयर करो और आप उस पर रॉयल्टी कमाओ और सिर्फ 10% पे आप टैक्स भर दो। क्या आपको मेरी बात समझ में आई सर? क्या आपको मेरी बात समझ में आई? उसके बाद इन्होंने क्या लिखा सर, अगर आप ये 10% भरना चाहते हो ना, आपको ऑप्ट इन करना पड़ेगा। ऑप्ट इन क्यों? क्योंकि इसके सामने तुमको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। और एक बार ऑप्ट इन कर लिया ना, 5 साल तक ऑप्ट आउट नहीं कर सकते, और एक बार ऑप्ट आउट कर लिया ना तो उसके बाद 5 साल तक ऑप्ट इन नहीं कर सकते, 5-5 साल का वनवास हो जाएगा। और लास्ट सर कार्बन क्रेडिट 115 बीबीजी, ये याद कर लो सर, हम कभी-कभी अपने पास बचा हुआ कार्बन क्रेडिट किसी को बेचते हैं और उस पर कमाते हैं। सरकार ने बोला नहीं नहीं ज्यादा नहीं, ज्यादा नहीं लेंगे, हम नहीं लेंगे बिल्कुल भी करके 10% टैक्स खा गया। वैसे तो दिल बड़ा रख के माफ कर देना चाहिए था, पर दिल बड़ा है कहां, है कहां सर? इन्होंने क्या कहा कि उन्होंने 10% पे आप लोगों का टैक्स रख दिया, कार्बन क्रेडिट पे 10% का टैक्स लगेगा, और कार्बन क्रेडिट क्या होता है नीचे समझाया हुआ है। तो दोस्तों ये था आप लोगों का पूरा कंप्लीट रिवीजन चैप्टर नंबर 9 का। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कमेंट में मेरे को बता देना कि हमने यहां तक वीडियो देखा सर हमको अच्छा लगा। Trust me when I say this, Your appreciation is my motivation to do all these things. So do not hold yourself back from sending a small note of appreciation in the comment or anywhere, because it really means a lot to me that these resources are, are helping you. Okay? Thank you so much for giving me so much of your time. Before I leave and before I end this session, I have a very small thing to tell you.
सर डीटी का सिलेबस जो है it is very vast, not a single chapter in DT is going to give you so much of comfort कि भैया मेरे को एग्जेम्पशन तो आ जाएगा या मेरे को 70, 75, 80 तो आ जाएगा। पर एक बात समझना, इस सब्जेक्ट में सबसे बड़ी आपकी स्ट्रेंथ क्या है पता है? इस सब्जेक्ट का डिफिकल्टी, इस सब्जेक्ट का वॉल्यूम, ये आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। कैसे समझो सर? जो चीज आपके लिए भी पेन है, सामने वाले के लिए भी पेन है, और अगर वो सॉल्व नहीं कर पा रहे पर एट द सेम टाइम हम सॉल्व कर करके हम इसको थोड़ी सी भी अपनी स्ट्रेंथ बना लेंगे दूसरों के कंपेरेटिवली, तो के, उस केस में हमारा फायदा हो जाएगा, हम एग्जाम हॉल में ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाएँगे। So all you have to do is, ऐसा तो हो नहीं सकता कि डीटी के सारे के सारे चैप्टर आपके दिमाग में घुस गए, पर जितना पढ़ोगे ना उसको इतना अच्छे से पढ़ो कि अगर आज मैट से, AMT से आपको 115QA का भी कोई क्वेश्चन आ गया जो एडिशनल Income Tax था बाईबैक पे, वो क्वेश्चन भी आप अपने लेवल पे बहुत अच्छे से सॉल्व करो, ये आप लोगों को आना चाहिए। प्लीज इस चैप्टर का क्वेश्चन बैंक पूरा का पूरा सॉल्व कर लेना, कुछ क्वेश्चंस बचे तो हाल फिलहाल में सॉल्व कर लेना। एक बात समझो, जब कोई चीज हाल फिलहाल में पढ़ी है उसको तुरंत रिवाइज करने में मान लो अगर 1 घंटा लगता है तो आज से 2 महीने बाद उसको रिवाइज करोगे तो उसमें 2-2.5 घंटे लग जाएँगे, which is very normal theory. तो इससे रिलेटेड जो भी चीजें करनी है इसको आपको आजकल में ही खत्म करना पड़ेगा। बाकी I hope you enjoyed this session, video like जरूर कर देना और मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Until then take care, this is your CA buddy Shubham Singhal signing off, bye bye.